safal businessman कैसे बने, दीनानाथ झुनझुनवाला का यह बुक का आज इसके बारे में जानेंगे। पूरा ऑडियो सीरीज है, आप देखें। सफल बिजनेसमैन बने तो कैसे? बिजनेसमैन वित्तीय जोखिम युक्त नवीन व्यवसायिक कार्य को उद्यम तथा इसके कर्ता को बिजनेसमैन कहते हैं। श्रम, शरीर एवं मन की शक्ति का व्यय जब धनार्जन के लिए होता है तो उसे श्रम कहते हैं। परिश्रम, शक्ति का व्यय जब अपने लिए होता है तो वह परिश्रम हो जाता है। उत्पादन, उत्पादन तो वो वस्तु है, लेकिन उत्पादकता से उत्पादन क्षमता एवं गुणवत्ता का बोध होता है। उत्पादन से उद्यम फलित होता है। उपयोग, कई वस्तुओं के योग से समाज कल्याण के लिए जो वस्तु तैयार की जाती है उस क्रिया को उद्योग कहते हैं। उद्योग परिश्रम से उत्पादन, परिश्रम ही पूंजी है, आलस ही गरीबी है। गरीबी दैवी प्रकोप नहीं बल्कि आलस, प्रमाद, अपव्यय एवं अन्य दुर्गुणों के एकीकरण का ही प्रतिफल। उद्गमय की विशेषता उद्यमिता है, जो निरंतर कार्य में रत है। जैसे मनुष्य का गुण उसकी गुण मनुष्यता से है, है उसी प्रकार बिजनेसमैन का गुण उसकी उद्यमिता से है। उद्यमिता को विकसित करने के लिए बिजनेसमैन होना आवश्यक है। मैंने लखनऊ में एक भिखारी से कहा कि तुम्हारा शरीर ठीक है, तुम भीख क्यों मांगते हो, मेहनत क्यों नहीं करते? तो उसने जवाब दिया, बाबूजी मैंने आपसे पैसा मांगा, राय नहीं। अब आप ही बताएं, ऐसे व्यक्ति व्यक्ति की गरीबी कौन दूर कर सकता है? बिजनेसमैन तीन प्रकार के होते हैं। पहला, वे जो योजना तो बनाते हैं लेकिन उसे परेशानी समझ कर बीच में ही रद्द कर देते हैं। दूसरा वो होते हैं जो योजना तो बनाते हैं परंतु योजना में परेशानी आने पर उसे बीच में ही छोड़ देते हैं। तीसरा वे होते हैं जो योजना बनाते हैं, परेशानी आती है लेकिन परेशानियों का सामना करते हैं, यानी योजना को कार्यान्वित करते हैं। उद्यमिया उद्यमिता के सूत्र, लक्ष्य स्थिर हो एवं संकल्प में दृढ़ता हो तो सफलता मिलता मिलना अनिश्चित है। काम को कर्मयोगी की तरह यानी पूरे मन से करो। योग कर्मसु कौशलम, कौशल पूर्वक किया हुआ कर्म ही योग है। आदमी काम की अधिकता से नहीं थकता, काम की अनियमितता से थकता है। आधे अधूरे मन से किया गया काम थकान देना तथा इससे काम की सफलता भी संदिग्ध हो जाएगी। बिजनेसमैन काम की अधिकता से नहीं थकता, काम जब नहीं रहता तो थकता। एक बिजनेसमैन किसी उद्यम को सफलता पूर्वक चलाता है और दूसरा नुकसान उठाता, यानी उद्योग नहीं चलता, बिजनेस ही उसे चलाता है। हमें यह उक्ति अच्छी लगती है, परिश्रमी समस्या का जवाब होता है, आलसी समस्या का हिस्सा होता है। ज्ञान के आलोक में कर्म करने करेंगे तो उद्यमिता बढ़ेगी, बिना ज्ञान के कर्म करेंगे तो श्रम का अपव्यय होगा। ज्ञान दिशा देता है। यही कारण है कि कुरुक्षेत्र के मैदान में दुर्योधन अर्जुन ने अपने रथ की लगाम कृष्ण के हाथ में दे दी थी। बिजनेसमैन अपने श्रम का पूरा सदुपयोग करता है, समय नष्ट नहीं करता। काम को काम समझकर मत करो, कर्तव्य कर्म समझकर करो। उद्यम करने में कठिनाई आए तो जाओ सफल एवं बुद्धिमान बिजनेसमैन के पास, समस्या का समाधान मिलेगा। उद्योग में कड़ी मेहनत, ईमानदारी एवं टीम की भावना होनी चाहिए। आपकी सफलता को कोई रोक नहीं सकता। ऊर्जा चाहे प्रकट हो या अप्रकट, बिजनेसमैन उसका पूरा पूरा उपयोग करता है। प्रत्येक मनुष्य के अंदर एक महापुरुष बैठा है। आप अच्छे बिजनेसमैन तभी बन सकते हैं जब आप प्रत्येक सहकर्मी के महापुरुष को ज्ञात कर दें। आपका कर्मचारी ही कर्मयोगी हो जाएगा। बिजनेसमैन कभी अनिश्चय या दुविधा में नहीं रहता। गीता का वचन है, संशयात्मा विनश्यति। बिजनेसमैन हमेशा सचेत एवं संचेष्ट रहता है। बिजनेसमैन आज के काम को कल पर नहीं छोड़ता। सफल आदमी की यही पहचान है। बिल्कुल, हमने डाकुओं को तो महापुरुष बनते देखा, लेकिन आलसियों को नहीं। जो जितना व्यस्त रहता है उसके पास सबसे अधिक फुर्सत रहती है, लेकिन निठल्लों के पास समय कहाँ। बिजनेसमैन परेशानी से घबराता नहीं, उनका सामना करता। क्या हजार कांटे भी गुलाब की सुंदरता और सुगंध को कम कर पाते हैं? उद्यम माने श्रम। भारतीय मनीषियों ने तो जीवन के प्रत्येक सोपान में श्रम की महत्ता स्थापित की है। ब्रह्मचर्य श्रम, गृह श्रम, वानप्रस्थ आश्रम एवं संन्यास आदि विभेद इसके परिणाम है। हमारे विश्राम में भी श्रम लगा है, यानी उतना ही आराम करे कि पूर्ण पुनः श्रम करने लायक हो जाए। तुलसीदास जी ने कहा, कर्म प्रधान विश्व रचि रखा, अर्थात जगत में उद्यम या कर्म की ही प्रधानता है। उद्यमी उद्योगियान पुरुष सिंह मुंह पैती लक्ष्मी, यानी बिजनेसमैन को ही लक्ष्मी प्राप्त होती है। समुद्र मंथन से लक्ष्मी की प्राप्ति उद्यम नहीं, लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए समुद्र मंथन उद्यम है। हमारा भाग्य भी क्या है? जो कर्म हमने आज किया है और फल बाद में मिला तो भाग्य के रूप से मिलेगा। आज का भाग्य भी पूर्व में किए हुए कर्म का ही फल है, अतः कर्म प्रधान है। श्रम से अधिक क्रम संन्यास को महत्व देना पतन का कारण है। हम जानते हैं, करते नहीं, यानी जानने का महत्व नहीं, करने का महत्व है। बिजनेसमैन वही है जो जानने भी और करे भी, जो जानकर करने में विश्वास करे वही बिजनेसमैन है। अच्छा बिजनेसमैन अपने साथ काम करने वालों को नीचा दिखाने या अपना बड़प्पन दिखाने का प्रयास नहीं करता, बल्कि अपनी उपलब्धियों का श्रेय भी साथ वालों को देता है, जिससे उनका मनोबल ऊंचा रहे। ध्यान रहे कि काम करने वाला व्यक्ति केवल पैसे से के लिए ही काम नहीं करता, वह भी मान सम्मान चाहता है। सफल बिजनेसमैन अपने साथ काम करने वाले की सुविधा का भी ख्याल रखता है। स्वयं गाड़ी पर चढ़े तो उन्हें साइकिल तो मिलनी ही चाहिए। सफल बिजनेस को क्रोध का उपयोग कम से कम करता है। श्रेष्ठ क्रोध वह है जो देर से आए और जल्दी आए। क्रोध में हम अपना विवेक खो बैठते हैं। बिल्कुल राइट कहा गया। एक बार मैं एक फैक्ट्री में गया, वहां के एक कर्मचारी से पूछा कि क्या कर रहे हो, तो उसने कहा समय काट रहा हूं। दूसरे से पूछा तो उसने कहा पांच बजने का प्रतीक्षा कर रहा। और तीसरे को देखा तो जो अपने काम में व्यस्त था, उसे समय का ख्याल ही नहीं था। पहले कर्मचारी की छुट्टी हो जाएगी, दूसरे की बढ़ोतरी नहीं होगी और तीसरा तरक्की करता चला जाएगा। बिजनेसमैन को जो भी मिलता है उससे वह संतुष्ट रहता है। अधिक पाने का प्रयत्न जरूर करता है, लेकिन इस बात का ख्याल रखता है कि हमारा असंतोष हमें निष्क्रिय न बना दे। हमारा शरीर ऊर्जा का असीम भंडार है, इस शक्ति का उपयोग करें, इसे बर्बाद न करें। बिल्कुल राइट कहा गया है कि हमारा शरीर ऊर्जा का असीम भंडार है, इस शक्ति का उपयोग करें, इसे बर्बाद ना करें। बिजनेसमैन अपने समय का सदुपयोग करता है, केवल समय ही है जो वापस नहीं आता। बिजनेसमैन को मानकर चलना चाहिए कि हमारे हाथ पर की दस दस उंगलियां दशा अवतार है, ये जितनी व्यस्त रहेगी जीवन उतना ही समृद्ध होगा। बिजनेसमैन जब स्वयं अनुशासन में रहेगा तभी वह दूसरा दूसरों पर आशासन कर पाएगा। सफल बिजनेसमैन वही है जिसने ज्ञान का कर्म में रूपांतर कर लिया और अपने समय का सदुपयोग करना सीख लिया। परिश्रमी के पास हमेशा एक कार्यक्रम होता है, आलसी के पास हमेशा एक बहाना होता है। परिश्रमी कहता है, ला, लाइए मैं आपका काम कर दूं। आलसी कहता है, यह मेरा काम नहीं है। परिश्रमी हर समस्या में समाधान देखता है, आलसी हर काम में समस्या देखता है। परिश्रमी कहता है, यह कठिन हो सकता है लेकिन संभव नहीं है। आलसी कहता है, यह संभव हो सकता है परंतु यह कठिन है। ध्यान रखिए, उपलब्धियों क्रिया प्रधान है, कृपा प्रधान नहीं। बुद्ध ने अपने प्रधान शिष्य आनंद से कहा था कि मुझे जो कुछ भी मिलेगा तेरे पास प्रयास एवं प्रयत्नों से मिलेगा, मैं तो केवल रास्ता दिखा दूंगा मगर चलना तो तुझे को होगा। किसी भी क्षेत्र का महान व्यक्ति ही महान बिजनेसमैन हुआ है। जिस तरह एक जवान औरत एक बूढ़े का आलिंगन करना नहीं चाहिए चाहती, उसी तरह लक्ष्मी आलसी, भाग्यवादी और साहसविहीन व्यक्ति को नहीं चाहती। बिजनेसमैन मनुष्य अपनी हानि पर कब, कभी नहीं रोते, वे उस क्षति की भरपाई करने का उपाय करते हैं। बिजनेसमैन होने के लिए स्वयं ही प्रयास करना पड़ेगा, किसी और के प्रयास से हम बिजनेसमैन नहीं हो सकते। संघर्षपूर्ण जीवन ही उद्यमिता का लक्षण है। बिजनेसमैन अपने लक्ष्य को परिश्रम, हिम्मत एवं इच्छा से प्राप्त करने का प्रयास करता है। उद्यम न करने वाले से वह अधिक श्रेष्ठ है जो उद्यम करने करके सफ-, असफल हो जाते हैं, कारण उसमें परिश्रम कर, करके सफल होने की संभावना निहित है। बिजनेसमैन इस बात को भली भांति जानता है कि, कि उस ज्ञान से क्या लाभ हो जो कर्म को प्रभावित नहीं करता। बिजनेसमैन की सफलता की कसौटी उसका बिजनेसमैन हो, होना चाहिए, होना है, न कि केवल अध्ययन, व्याख्यान या प्रचार। असफलता मनुष्य की पराजय नहीं है, पराजय है असफलता से डरना और पुनः प्रयास न करना। प्रबंधन, सफल बिजनेसमैन बनने के लिए प्रबंधन की कला में पारंगत होना अनिवार्य है। अपने दो हाथों से आदमी कितना भी काम करेगा, यदि उसमें हजार या लाख हाथों का काम लेने की कला हो तो वह अच्छा प्रबंधक हो जाएगा। सर्वश्रेष्ठ प्रबंधक उसे माना जाता है जो व्यक्ति की पूरी क्षमता का उपयोग कर सके। इसे उदाहरण के तौर पर ऐसे समझा जा सकता है कि अगर एक किलोमीटर की दूरी चलकर तय करनी है तो धीरे धीरे हम 20 मिनट में यह दूरी तय कर सकते, लेकिन थोड़ा तेज चलकर वह दूरी पंद्रह मिनट में पूरी की जाती है। अधिक ते, तेज चलकर दस मिनट में और दौड़कर पाँच मिनट में तय की जा सकती है। वह प्रबंधन जो अपने अधीनस्थ बीस मिनट की दूरी पाँच मिनट में पूरी करवा दे, वही सर्वश्रेष्ठ प्रबंधक माना जाता जाएगा। सर्वश्रेष्ठ प्रबंधक प्रबंधन के दो मूल सिद्धांत हैं। पहला, पूरी क्षमता का उपयोग तथा दूसरा, गुणवत्ता में श्रेष्ठता। कार्य समय से करवाकर गुणवत्ता को ठीक न रख सकने वाला अच्छा प्रबंधन नहीं कहा जा सकता। सर्वश्रेष्ठ प्रबंधन के भी अनेक व्यवहारिक सूत्र हैं। उन सूत्रों की व्याख्या इस प्रकार। दूसरे पर शासन करने से पहले स्वयं अनुशासन में रहना पड़ेगा। आप चाहते हैं कि कर्मचारी पान बीड़ी का सेवन काम के समय न करे तो सबसे पहले प्रबंधन को स्वयं इसके सेवन से दूर रखना होगा। अपने अधीन स्तर को कभी नीचा दिखाने का प्रयास न करें, उनकी प्रशंसा करें और उनकी कार्य क्षमता का बोध करवाकर उनके पौरुष को जागृत करने का प्रयत्न करें। अपना बड़प्पन दिखाने के प्रयास से विरत रहें, क्योंकि दूसरे का बड़प्पन कोई जल्दी नहीं सुनता चाहता। अपनी उपलब्धि का श्रेय भी अधीन स्तर को दे, इससे अधीन स्तर भी स्वयं को गौरवान्वित महसूस करते हैं और अपनी क्षमता का बेहतर उपयोग करते हैं। उपलब्धि क्रिया प्रधान है, कृपा प्रधान नहीं। यह बोध अधीनस्थों को कराना आवश्यक है। यह विश्व कर्म प्रधान है, गरीबी आलस की देन है। कर्म से भाग की रेखा बदलती है। अधीनस्थों में डांट कर काम करने की प्रवृत्ति विकसित करना है। अधीनस्थों का प्रबंधन में विश्वास होना चाहिए कि ये मेरे सुख दुख के साथी है। विश्वास में कमी होने पर श्रेष्ठ प्रबंधन होना संभव नहीं है। प्रबंधन को यह मानना चाहिए कि इन अधीनस्थ केवल पैसे के लिए काम नहीं करता, वह भी अपना मान सम्मान रखता। अपनी सुविधा के साथ साथ अधीनस्थ की सुख दुख सुख सुविधा का भी ख्याल रखना चाहिए। प्रबंधन की यह भावना रहेगी तो अधीनस्थ में कभी संतोष असंतोष नहीं उपजेगा। प्रबंधन में क्रोध का उपयोग कम से कम करें। क्रोध में बोध नहीं रहता, अतः क्रोध न करें। श्रेष्ठतम प्रबंधन के लिए टीम भावना से काम करने की कला विकसित करना अनिवार्य है। अगर टीम भावना का अभाव हुआ तो विभिन्न विभागों में तालमेल नहीं रह पाएगा, जिससे अंततः उत्पादन एवं गुणवत्ता प्रभावित होगी।
अपने कर्मचारियों को कर्मयोगी बनाएं, उन्हें कर्मचारी एवं कर्मयोगी में का अंतर बताएं। उन्हें बताएं कि केवल पैसे के लिए काम करने वाली कर्मचारी है, लेकिन पूरे मनोयोग से काम करने वाला कर्मयोगी। पैसा तो मिलना निश्चित है, अपनी संपूर्ण क्षमता एवं समय का सदुपयोग करने वाला कर्मयोगी अपने को प्रतिष्ठान का हिस्सा मानेगा, लेकिन कर्मचारी अपने को नौकर। काम करने की मनोवृत्ति का भेद ही उसे कर्मचारी से कर्मयोगी बनाएगा। कर्मचारी को कर्मयोगी बनाना है, यह कला हमें रामायण से सीखनी चाहिए। सीता की खोज में समुद्र पार लंका जाने के लिए सभी बैठे हैं, कोई न जाने को जो उद्धत नहीं हुआ। सब जामवंत ने हनुमान के महापुरुषों को जागृत करने के लिए कहा। जामवंत कह सुनु हनुमाना का चुप साध रहे उब बल बाना। कवन तो काज कठिन जग माही, जो नहीं होत होई तात तुनु पाही। राज राम काज लगी तब अवतारा, सुना तही भऊ पर्वत तारा। जाम्बा ने हनुमान को उनके बल का बोध कराया और कहा कि आपके लिए जग में कौन सा कार्य कठिन है, आपका अवतरण ही राम काज के लिए हुआ है। इतना सुनते ही हनुमान का पौरुष जाग उठा। इस चौपाई का सारांश यही है कि जिसका महापुरुष जागृत करना हो उसे उसके पौरुष का बोध करा दे और प्रशंसा में दो मीठे वचन कह दे। आज के जमाने में यही उपाय सबसे उपयोगी सिद्ध हुआ। प्रबंधन का कर्तव्य है कि अधीनस्थों में यह भावना भर दे कि कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता, हर काम का अपना अलग महत्व है। किसी उपयोगी में झाड़ू लगाने वाले की भी उतनी आवश्यकता है जितनी प्रबंधन की। सर्वश्रेष्ठ प्रबंधन समय एवं श्रम का पूरा सदुपयोग करता है। प्रबंधन सलीके से काम करने या लेने का तरीका है। सर्वश्रेष्ठ प्रबंधन आज के काम को कल पर नहीं टालना। गांधी जी ने नित्य का काम नित्य पूरा करते थे। किसी कारणवश न कर पाए तो प्रभु से प्रार्थना करते थे कि कल मुझे जीवित रखना ताकि आज का बकाया काम कल कर पूरा कर सकूं। हमारे देश के गुलाम होने के कारण था कि हमने श्रम से अधिक संन्यास को महत्व दे दिया। सर्वश्रेष्ठ प्रबंधक समस्या को पहले सुनता है और तब समाधान बताता है।
प्रबंधन को प्रबंधन में मदद तब मिलती है जब वह यह आदेश पारित कर दे कि समस्या लेकर आने वाला उसका समाधान भी अपने साथ लेकर आएगा। ऐसा आदेश पारित करने से समस्या के को लेकर परेशान करने परेशान करने वालों से प्रबंधन को राहत मिलेगी। समस्या पर कम चर्चा करें, समाधान पर अधिक। हमारी मान्यता है कि बीमारी है तो इलाज भी है, समस्या है तो समाधान भी है। अच्छा प्रबंधन समस्या का समाधान करता है, खराब प्रबंधन उसको और उलझाता है। अच्छे प्रबंधक के पास हमेशा एक कार्यक्रम होता है, बुरे प्रबंधक के पास हमेशा एक बहाना होता है। अच्छा प्रबंधक कहेगा लाइफ है, लाइफ मैं उस आपका काम कर दूं, और बुरा प्रबंधन कहेगा यह मेरा काम नहीं है। गीता की त, की यह युक्ति योग क्रम स्लम प्रबंधन के लिए अति महत्वपूर्ण है, क्योंकि कुशलता किए हुए सारे कर्म ही योग की श्रेणी में आते हैं। अच्छा प्रबंधन समय का सदुपयोग करता है, नष्ट नहीं करता। अच्छा प्रबंधक दुनिया में नहीं रहता, उसकी बुद्धि निश्चय निश्चयात्मक होती है, संयमात्मक विन्यस्यति। यह उक्ति आदमी को व्यवहारिक बनाता। अच्छा प्रबंधन परेशानी से घबराने के बजाय उसका सामना करता है। अच्छा प्रबंधन ऐसे ढंग से समझता समझाता है कि अधीनस्थ को समझ में आ जाता है। अगर समझ में नहीं आया तो समझाने वाले की ही कमजोरी है। सच कहे तो प्रबंधन बहुत बड़ी कला है। अगर दूसरों को अपने अनुरूप ना ढाल सके तो दूसरे के अनुरूप स्वयं ढल जाए। प्रबंधन में मानवीय दृष्टिकोण एवं उदारता आवश्यक है। सभी एक परिवार की तरह कार्य करें। गरीब कौन है? उस मनुष्य से अधिक गरीब कोई नहीं जिसके पास केवल पैसा है। गरीब की परिभाषा बड़ी अजीब है। जिसके पास कुछ नहीं वह अमीर है तथा जिसके पास सब कुछ है वह गरीब है। इस परिभाषा के से आप चौंकिए नहीं। अब एक विरक्त सन्यासी के पास कुछ नहीं होता, वह केवल पहनने के लिए कौपीन और पानी पीने तथा भिक्षा ग्रहण करने के लिए कमंडल रखता है। भिक्षा भी नित्य मांग मांग कर लेता है। एक दिन भिक्षा मिल गई तो दूसरे दिन भी भिक्षा का ठिकाना नहीं। चाय पीने पीने के लिए तो वह पैसा रखता ही नहीं, केवल कौपीन एवं कमंडल रखने वाले सन्यासी का चेहरा देखिए, उसकी प्रसन्नता एवं संतुष्टि देखकर संपन्न भी उससे ईर्ष्या करने लगेगी।
ऐसे संन्यासी का प्रसन्नता का राज है उसकी संतुष्टि। अन्य लोगों के संग्रह के सामने उसका ग्रह संग्रहण देखने तो आपको संन्यासी दुनिया का सबसे बड़ा गरीब व्यक्ति ही लगेगा, लेकिन वास्तव में वह राजाओं का भी राजा है और शहंशाहों का भी शहंशाह। दूसरी तरफ राजा के पास सब कुछ होते हुए भी गरीब है, कारण वह हमेशा चिंता में रहता है। उसकी इच्छाएं एवं आकांक्षाएं ने उसको गरीब बना दिया। इन्हीं के कारणों वह हमेशा असंतुष्ट रहता। अतः ध्यान से ध्यान रखे, संतुष्टि ही हमारी अमीरी है एवं असंतुष्टि ही गरीबी है। एक महात्मा ने एक सूत्र दिया, आलस ही गरीबी है तथा परिश्रम ही पूंजी है। यह सूत्र बड़े काम का है। इस सूत्र को विस्तार से समझने की आवश्यकता है। हमारे धर्मशास्त्र कहते हैं कि लक्ष्मी की उत्पत्ति समुद्र मंथन से हुई। यहाँ समुद्र मंथन का उद्यम है, बिना उद्यम के लक्ष्मी नहीं आ, आती। यह शास्त्र का वचन भी उस महात्मा के वचन की ही पुष्टि करता है कि परिश्रम ही पूंजी है। एक शायर ने ठीक कहा, एक पत्थर की तकदीर भी संवर सकती है बशर्ते कि सलीके से तराशा जाए। बिल्कुल। एक भिखारी महात्मा के पास गया, एक भिखारी महात्मा के पास गया और कहने लगा कि महाराज मेरे पास कुछ नहीं है, मेरी मदद करो। महात्मा ने कहा कि तुम कैसे कहते हो कि तुम तुम्हारे पास कुछ नहीं, क्या तुम अपनी एक आंख दोगे? तुम तुम्हें हम बीस हजार दिलवा देंगे। आजकल एक किडनी की भी पचास हजार में बिक रही है, खून बिक रहा है। इस प्रकार महात्मा जी ने उस भिखारी को बोध करा दिया कि इतना अनमोल शरीर पाकर भी तू अपने को गरीब क्यों बताता है। शरीर से परिश्रम कर, गरीबी दूर होगी। भीख कब तक मांगता रहेगा? चीन में कहावत है, भीख में मछली नहीं दी जाती देते, बल्कि उसे मछली मारना सिखा देते हैं। भगवान ने आलसी एवं परिश्रमी दोनों को एक ही प्रकार का शरीर दिया। प्राकृतिक सुविधाओं, समय, वायु, जल, आकार, सूर्य, धरती आदि भी समान रूप से दी है। किसी के से कोई भेदभाव नहीं किया, सबको समाधान बराबर। फिर भी एक गरीब राजा गया और दूसरा अमीर हो गया। क्यों? अमीर बनने की, की आकांक्षा रखने ने रखने वाले ने उपलब्ध संसाधनों का सदुपयोग किया। एक कहावत है, समय ही धन है। अगर अपने समय को बर्बाद न करें तो समय के सदुपयोग तथा अपने शरीर द्वारा परिश्रम करके पूंजी का निर्माण कर सकते हैं। सभी प्राकृतिक शक्तियां एवं सुविधाओं का सदुपयोग हमें अमीर बना देगा। यह भी देखा गया है कि कोई राजा के घर पैदा होता है, कोई गरीब के घर। कोई राजा के घर पैदा होने पर भी गरीब हो जाता है तथा गरीब के घर पैदा होने पर भी अमीर हो जाता है। आपकी आपकी अमीरी गरीबी इस बात पर निर्भर करती है कि आप वर्तमान में कैसा जी, जीवन जी रहे हैं। अगर राजा के घर पैदा होकर भी आलसी और विलासी होकर आमदनी से अधिक खर्च करेंगे तो गरीब होना निश्चित है। ठीक इसी इसी प्रकार गरीब घर में पैदा होकर पुरुषार्थी, संयमी एवं मित वही जीवन व्यतीत कर, करेंगे तो हमें अमीर बनने से कोई नहीं रोक सक, सकता। ये दोनों स्थितियां जीवन में देखने को मिल, मिलती हैं। अतः यह केवल तर्क नहीं, व्यवहारिक सत्य है। यह भी देखा गया है कि गरीबी के लिए लोग अपने भाग्य को कोसते हैं या प्रभु कृपा की कमी बताते हैं। तुलसीदास जी ने लिखा है कि कर्म प्रधान विश्व रचा रखा, यानी जीवन की सारी प्राप्तियां कर्म प्रधान है। मन चंगा तो कटौती में गंगा। मंत्र तो आलसियों का मंत्र है। जो पुरुषार्थ ही होगा वह निकल पड़ेगा गंगा की ओर तथा गंगा पहुंचकर ही विश्राम लेगा। प्रभु की कृपा सभी पर समान रूप से है। अंग्रेजी की एक प्रसिद्ध कहावत है, जो स्वयं अपनी सहायता करते हैं ईश्वर भी उन्हीं की सहायता करता है। यानी जो प्रयास करेगा प्रभु उसी की सहायता करेगा। लक्ष्य स्थिर हो और संकल्प में दृढ़ता हो तो सफलता निश्चित है। लेकिन एक बात ध्यान देने की है कि ठोकर वही खाता है जो चलता है। गलतियां उसी से होती है जो काम करेगा। गलतियां न करने के भय से निष्क्रिय एवं निकम्मा होना गरीब होने की ही प्रक्रिया। कठिनाइयों पर विजय प्राप्त करने वाला व्यक्ति ही जीवन में सफल होता है। किसकी ताकत है जो ऐसे व्यक्ति को गरीब बना सके? महात्माओं को यह कहते सुना है कि बिना प्रभु कृपा के पत्ता तक नहीं हिलता, यानी हम जो भी कुछ करते हैं वह प्रभु के कृपा से ही करते हैं। ऐसी अवस्था में हमारे पाप पुण्य एवं अमीरी गरीबी का भोक्ता प्रभु का होना चाहिए, लेकिन होता उल्टा, हमें ही अपने किए हुए पाप पुण्य का फल भोगना पड़ता है। महात्मा जी की इस उक्ति का राह समझने लायक है। शरीर तथा प्राण दो चीज है, बिना प्राण के शरीर बेकार है। ईश्वर ने हमें प्राण दिए हैं, इस शरीर को प्राणवान करने के बाद उसने हमें कर्म करने के लिए स्वतंत्र छोड़ दिया। ईश्वर ने हम सभी को शक्तियां दी, मन, बुद्धियां, बुद्धि आदि पांच ज्ञानेंद्रिय और पांच कर्मेंद्रिय दी। अपनी शक्तियों का सदुपयोग या दुरुपयोग करना हमारे विवेक पर निर्भर करता है। विवेक को ठीक रखने में सहायक है शास्त्र, संत, साधु और सन्यासी। इनके बताए मार्ग पर अनुकरण करें और अपने विवेक तथा शक्तियों का सदुपयोग करें। इन सूत्रों को ठीक से समझने के लिए एक उदाहरण का सहारा लेना उचित होगा। बिजली की मोटर अगर करंट नहीं हो तो बेकार है, करंट आने पर उससे हीटर चलाया जाए चाहे कूलर, या आप पे निर्भर करता है। कर्म से फल मिलना निश्चित है। एक व्यक्ति और मानवीय कमजोरी ही है। मनुष्य अपनी कमियां और कमजोरियां का कारण दूसरों पर ढूंढता है। जब तक वह ऐसा करता रहेगा कभी सुधरेगा नहीं। सुधार का प्रथम लक्षण है अपनी कमी एवं कमजोरी का उत्तरदायित्व स्वयं को मानना। जब वह स्वयं को उत्तरदायित्व मानेगा तभी यह जानने का प्रयास भी करेगा कि मुझमें कौन सी कमजोरी है और उसे कैसे दूर किया जा सकता। अगर अप, अपने से संभलने का उपाय नहीं दिखाई देगा तो वह शास्त्र वचनों का सहारा लेकर या संप्रबुद्ध की विचारशील लोगों के पास जाकर समाधान पालेगा। कहीं ना कहीं उसे रास्ता दिखाई देगा और वह अपनी कमियों एवं कमजोरियों पर विजय प्राप्त करेगा। गलतियां होना गलत नहीं, गलती है उसे स्वीकार न करना और उसी उसके लिए पश्चाताप करना। बिल क्लिंटन जब अमेरिका के राष्ट्रपति हुए तो उन्होंने एक बड़े महत्व की बात कही। उन्होंने कहा, मेरी भी कमजोरियां हैं, लेकिन मैं अच्छाइयां मेरी कमजोरियों को नियंत्रित करने के लिए काफी है। इस लेख का सारांश यही है कि गरीब ही कोई ईश्वरीय प्रकोप नहीं है, इसे आलस, प्रमाद, उपव्यय आदि दुर्गुणों को का एकत्रित प्रतिफल कहना चाहिए। इसे परिश्रम से दूर किया जा सकता है। अगर कोई गरीब है तो अपने आलस एवं निष्क्रियता के कारण वह स्वयं गरीब भी दूर कर सकता है। परिश्रम एवं अध्यवसाय कर से मन का संकल्प एवं शरीर का पराक्रम किसी काम में लगा दिया जाए तो गरीबी दूर हो होना निश्चित है। व्यक्तित्व का विकास कैसे करें?
व्यक्तित्व का विकास एक ऐसी धारणा है जिसे लेकर सदैव भ्रम बना रहा। हम सबके मानस में यह कामना अवश्य होती है कि कुछ ऐस, ऐसा करे जिससे हमारा व्यक्तित्व विकसित हो। सामान्यतः व्यक्ति की प्रदर्शन क्षमता से उसके व्यक्तित्व का आकलन किया जाता है, परंतु शायद यह पूरी तरह से उचित नहीं होगा, क्योंकि व्यक्तित्व में हमारा वेशभूषा, व्यवहार, आदतें, भावनाएं आदि सभी सम्मिलित होते हैं। व्यक्तित्व विकास को लेकर अनेक प्रकार के मत हैं। इसकी विभिन्न अवधारणा एवं परिभाषाओं को संपादित कर यदि यह कहा जाए कि मनुष्य की क्षमता और उसकी उपलब्धता में आ रहे अंतर को कम करने की ही व्यक्तित्व विकास है तो सर्वथा उचित होगा। आज के इस प्रतिस्पर्धा जीवन में हर कोई अपनी उपलब्धियों से संपूर्णतः संतुष्ट नहीं है। साथ ही उसे यह भी आभास रहता है कि कहीं ना कहीं उसकी क्षमताएं का पूरा उपयोग नहीं हो पा रहा। जीवन के कुछ प्रमुख बिंदुओं पर ध्यान देकर हम सब अपने अपने व्यक्तित्व को और अधिक समृद्ध बना सकते हैं तथा अपनी उपलब्धियों को बढ़ा सकते हैं। जीवन में तीन चार चीज़ें हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, जैसे करियर, परिवार, स्वास्थ्य, धन संपदा, समाज। हमें इन क्षेत्रों में समान रूप से सफलता एवं उपलब्धियां अर्जित करने के लिए व्यक्तित्व के विकास के कुछ सूत्रों पर विशेष ध्यान देना चाहिए। निश्चय ही वे सभी लोग जो जीवन में आगे बढ़ने की इच्छा रखते हैं, सफलता जिनका लक्ष्य ही नहीं साध भी है, उन्हें व्यक्तित्व विकास के लिए के लिए इन सिद्धांतों का अवश्य पालन करना चाहिए। पहनावा, वस्त्र हमारे व्यक्तित्व का हिस्सा है। वस्त्र हमारे व्यक्तित्व का हिस्सा। प्रत्येक मिलने वाले व्यक्ति पर हमारा प्रथम प्रभाव हमारी वेशभूषा के आधार पर पड़ता है। पहली नजर में पड़ने वाला यह प्रभाव ठीक रहे, इसीलिए यह आवश्यक है कि हम साफ सुथरे तथा मौके के अनुरूप वस्त्र पहने। सकारात्मक दृष्टिकोण, व्यक्तित्व का दूसरा महत्वपूर्ण प्रभाव उसके दृष्टिकोण पर द्वारा पड़ता है। सफलता के लिए सकारात्मक दृष्टिकोण होना अत्यंत आवश्यक है। आत्मविश्वास से भरे सकारात्मक दृष्टिकोण वाले व्यक्ति का प्रभाव सभी पर पड़ता है और यह प्रभाव लंबे समय तक कार्य करता है। अपने दृष्टिकोण को सकारात्मक बनाने के लिए हमें नकारात्मक विचारों से बचना चाहिए। स्वयं को ईश्वर की विशेष कृति के रूप में पहचानने और अपने विचारों और चारों ओर ऐसे लोगों को साथ रखें जो उत्साहित हो, निरुत्साहित नहीं। काम पूरा हो पाएगा कि नहीं, इस संयस में पड़ने की बजाय अपने काम को लक्ष्य तक पहुंचाने का निरंतर प्रयास करना चाहिए। लक्ष्य निर्धारण, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में सफलता प्राप्त करने के लिए लक्ष्य का निर्धारण अत्यंत आवश्यक है। व्यवहारिक लक्ष्यों का निर्धारण कर व्यक्ति को पहली सफलता तुरंत ही प्राप्त हो जाते, जाती है। अपना लक्ष्य जाने बिना अनेकानेक विकल्पों में से सही व उचित मार्ग का निर्धारण करना संभव नहीं होता। अतः अपनी क्षमता, योग्यता, संसाधन, अभिरुचि व परिस्थिति के अनुरूप लक्ष्य निर्धारण करना अत्यंत आवश्यक है। हम स्वयं निर्धारित करें कि हमारे जीवन का लक्ष्य क्या होना चाहिए। हम इस आ, का, इस काम में पूरी सावधानी बरतें। इस बार लक्ष्य निर्धारित करके उसी मार्ग पर चलने चलते रहना ही श्रेयस्कर है। एक बार गलत रास्ते पर जाने के बाद हर कदम गलत पड़ता है। जिस प्रकार कोट का एक बटन गलत लग जाने पर अन्य सब बटन गलत हो जा ही लगते जाते हैं। यह भी ध्यान रखना आवश्यक है कि गलती का एहसास होते ही उसमें सुधार कर लिया जाए। उत्साह व्यक्ति व्यक्तित्व का एक महत्वपूर्ण पक्ष उत्साह होता है। उत्साह से ओतप्रोत व्यक्ति जीवन की छोटी छोटी असफल असफलताओं को से निराश नहीं होता। वह अपनी ऊर्जा से अपने काम में लगा रहता है। उत्साह विहीन व्यक्ति का कभी भी दूसरों दूसरों पर रचनात्मक प्रभाव नहीं पड़ता। हर व्यक्ति ऐसे व्यक्तियों से संपर्क रखना चाहता है जो सकारात्मक दृष्टिकोण रखते हो और उत्साह से ओतप्रोत हो। हर रात के बाद दिन के बाद के सिद्धांत को मानते हुए हम सबको चाहिए कि जीवन में होने वाली छोटी मोटी दुर्घटनाओं या वह आंशिक असफलताओं से से विचलित न हो और लक्ष्य के प्रति उत्साह बनाए रखे। प्रत्येक व्यक्ति सूर्य के प्रकाश को पसंद करता है। प्रत्येक व्यक्ति प्रफुल्ल और प्रसन्न रहना चाहता है। प्रफुल्ल और प्रसन्न वही रह सकता है जो आशावान होता है। आशा आशा प्रकाश है, निराशा अंधकार है। अंधकार में आगे का रास्ता बंद हो जाता है और निराश व्यक्ति हाथ पर हाथ रखकर बैठ जाता है। जीवन में कुछ भी करे परंतु महत्वाकांक्षा को उत्तेजित करने वाले उच्च आदर्शों की प्रेरणा प्रदान करने वाली वातावरण में अवश्य रहें। ऐसा वातावरण ही विकास के मार्ग को परास्त करने में समर्थ हो सकता है। सदैव उन्हीं लोगों की संगति में रहें जो हमारी क्षमताओं के प्रति विश्वास रखते हैं तथा जो निरंतर प्रेरणा एवं प्रोत्साहन प्रदान करते हैं। ऐसे व्यक्तियों की संगति में रहने पर हम पाएंगे कि हमारी महत्वाकांक्षाओं और प्रति प्रति प्रतिभा सदैव जागृत एवं जीवंत हो बनी रहती है। विनम्रता विनम्रता व्यक्ति का श्रेष्ठ गुण है और इसके बिना व्यक्ति का चिर प्रभावी होना संभव नहीं। विनम्रता वास्तव में व्यक्तित्व को एक नया आयाम देती है और अनेक सफलताओं व उपलब्धियों का प्रमुख कारण भी बनती है। अनेक अवसरों पर हम, हमें भ्रम भी होता है कि हमारी विनम्रता हमारी कमजोरी बन रही है, किंतु हमें विनम्रता एवं दृढ़ता के अंतर को समझना ना होगा। अपने विचारों को स्थिर रखकर हम स्वयं को दृढ़ता प्रदान कर सकते हैं, जबकि विनम्रता से आशय है कि हमारा व्यवहार दूसरों के प्रति नम्र हो और हमारे आचरण से किसी को ठेस ना पहुंचे। यह ध्यान रखना आवश्यक है कि विनम्रता का मतलब असहज समर्पण नहीं है। विनम्रता से दूसरे के प्रति स्नेह एवं सम्मान रखते हुए भी असहमति व्यक्ति व्यक्त की जा सकती है। अनुकूलन और मधुर वाणी सबको अच्छी लगती है। प्रत्येक व्यक्ति अपना पार्टनर समर्थन चाहता है और सहानुभूति की अपेक्षा करता है। भला हम भले ही किसी वे, किसी व्यक्ति का कोई काम न कर सके, परंतु उसके प्रति सहानुभूति को प्रदर्शित कर ही सकते हैं। उसके कार्य की सिद्धि के उपाय पर विचार भी कर सकते हैं। लोक प्रचलित कहावत है कि हम गुड़ ना भी खरीद सके पर गुड़ जैसी बात तो कहे कहें। हम प्रिय एवं हितकारी वाणी का अभ्यास करके देखें, हमारे संपर्क में आने वाले व्यक्ति को प्रसन्न होंगे ही, हमें भी उसके द्वारा आनंद की प्राप्ति होगी। टाल मटोल से बचना। किसी भी व्यक्ति की असफलता में टाल मटोल की प्रवृत्ति का बहुत बड़ा योगदान होता है। आलस मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु है। जीवन में असफलता प्राप्त करने के लिए आलस का पूर्ण त्याग करना होगा। आलस के रहते हुए ना तो हम अपनी कार्यक्षमता का उपयोग कर सकते हैं और न ही अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं। काम को टालना विश्वव्यापी समस्या है। हर नए काम को या थोड़े असुविधाजनक काम को हम सब अपने हमेशा टाल टालना चाहते हैं, जबकि वास्तव में ऐसा करके हम जहाँ एक और सफलताओं को दूर कर रहे होते हैं, वहीं स्वयं को एक नवीन कार्य को के रोमांच से भी वंचित कर देते हैं। किसी भी बड़े कार्य को छोटे छोटे भागों में विभक्त कर उसे सरल बनाया जा सकता है। उस कार्य को समाप्त करने का एक बड़ा समयबद्ध कार्यक्रम बनाकर स्वयं को अनुशासन में रखने का भी प्रयास किया जा सकता है। कार्य के सरल दिखाई देने से उसे करने का उत्साह बनेगा और हम काम को टालने की प्रवृत्ति से बचेंगे। विश्वसनीयता। विश्वसनीयता हमारे व्यक्तित्व का एक महत्वपूर्ण पहलू है और हमारी सफलता में इसका महत्वपूर्ण योगदान होता है। हर व्यक्ति की सार्वजनिक छवि उसके कार्यों को आगे बढ़ाती है और को कई बार नकारात्मक होने पर उसकी राह में बाधा खड़ी हो करती है। जीवन में मूल्यों के प्रति आस्था रखकर अपना व्यक्तित्व को सही छवि प्रदान की जा सकती है। वास्तव में समाज में में भी उन व्यक्तियों का साथ व्यवहार रखना चाहता है जिनके जीवन में आस्था व सत्य का महत्वपूर्ण स्थान। संभव है कि कई बार इन मूल्यों और सत्यों के साथ हम छोटे लाभों से वंचित रह जाएं, किंतु इनका दीर्घकालीन प्रभाव रहता है और ये हमें बड़े लाभ के लिए अवसर प्रदान करते हैं। किसी भी महान अथवा सफल व्यक्ति के जीवन चरित्र के अवलोकन के पश्चात यह बात सामने आती है कि उन्होंने पूरी दृढ़ता के साथ अपनी चारित्रिक विशेषताओं की रक्षा की। ऐसा करते हुए भले ही उनको कितनी भी कठिनाइयाँ का सामना करना पड़ा हो, चरित्र कोई कोई ऐसी वस्तु नहीं है जो शून्य अथवा एकांत में विकसित होती है और सफलता कोई ऐसा फल नहीं जो पेड़ पर लटकता है अथवा मदारी के आम की तरह हाथ पर उगता हो। कहा गया है, चरित्र का निर्माण संसार के संघर्ष के मध्य होता है। सफलता एवं प्रतिष्ठा चरित्र रूपी वृक्ष का फल है। नेक्स्ट है विचारों का नवीनता। सूचना के इस युग में देश विदेश की दूरियां लगभग समाप्त हो गई है। कहीं भी घटित होने वाली घटना, नई तकनीक, नई व्यवस्था आदि की सूचना बहुत तेजी से उपलब्ध हो जाती है। ऐसे समय में एक विकसित व्यक्ति से अपेक्षा होती है कि उसके पास उदयन जानकारी हो। वर्तमान युग में विविध विषयों पर पढ़ने के लिए व्यापक साहित्य उपलब्ध है। हर व्यक्ति को पुस्तकों, इंटरनेट आदि की उपयोग करना चाहिए ताकि उसके विचारों में नवीनता हो और विभिन्न संदर्भों में उसे आवश्यक समान ज्ञान हासिल हो सके।
नए विचार और उचित सामान्य ज्ञान के माध्यम से हम अपने व्यक्तित्व का सकारात्मक प्रभाव स्थापित कर सकते हैं। परोपकार सहयोग सफलता की एक महत्वपूर्ण आवश्यकता है। हमें कभी भी इतने महान नहीं बन सकते कि हमें दूसरों के सहारे ज़रूरत न पड़े। वास्तव में हम सब एक दूसरे के सहयोग व शक्ति प्रदान करते हैं। दूसरों के से सहयोग प्राप्त करने के लिए हमें स्वयं को दूसरों की मदद करने के लिए तैयार करना होता है। दूसरों को उसकी योग्यता बढ़ाने व उस उनके कार्य में मदद करने का संतोष व्यक्ति के व्यक्तित्व पर बहुत ही सकारात्मक प्रभाव डालता है। इसके परिणाम स्वरूप व्यक्ति की कार्य क्षमता में वृद्धि होती है। मुस्कान मुस्कान व्यक्ति का सर्वश्रेष्ठ श्रृंगार है। साधारणतः व्यक्तित्व में भी मुस्कान को जोड़कर व्यक्तित्व को आकर्षण आकर्षक बनाया जा सकता है। हर कोई खुश मिजाज व्यक्ति के प्रति आकर्षित होता है। मुस्कान भी कोई लागत नहीं हो लगती, किंतु इसका प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष लाभ सदैव मिलता रहता है। कहते हैं मुस्कान पर मुस्कान घर में प्रसन्नता लाती है, व्यवस्था में वृद्धि करती है और मित्रता का विस्तार करती है। व्यक्तित्व विकास वास्तव में केवल यही सब नहीं है, यह एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जिसके माध्यम से हम स्वयं की प्रगति और प्रभाव को सुनिश्चित कर सकते हैं। हमारा प्रभावी व्यक्तित्व हमें हमें जीवन के संघर्षों का सामना करने की सामर्थ्य देता है ताकि व्यक्तित्व एवं समाज एक परिस्थिति में हमारा विकास हो सके, मनुष्य के जीवन में नृत्य हो सके। हो रहे पूर्ण निर्माण में सुधार ही व्यक्तित्व का विकास है। बिजनेसमैन असफल कब होता है? मैंने तीन प्रकार के बिजनेसमैन देखे हैं। पहला बिजनेसमैन कार्य प्रारंभ में ही असफल हो जाता है। दूसरा बिजनेसमैन लंबे समय तक कई ऊंचाइयों को स्पर्श करता है, लेकिन स्वयं इतना नीचे गिर जाता है कि उसके पास अपना कुछ नहीं रह जाता, यहाँ तक कि वह कर्जदार हो जाता है। कार्य को करने के संकल्प के बाद भी असफलता प्राप्त नहीं होती है। तीसरे प्रकार के बिजनेसमैन आगे बढ़ते ही जाता है, उसकी बढ़त को कोई रोक नहीं पाता। अपने मैंने अपने जीवन काल में तीनों श्रेणी के उद्यमियों को देखा है। अब मैं यहाँ उनकी चर्चा करने जा रहा हूँ। पहला बिजनेसमैन बिजनेसमैन योजना बनाता है, उसे क्रियान्वित भी करता है और लेकिन उसे पग पग पर परेशानियों का अनुभव होने लगता है। जैसे किसी वित्तीय संस्था या बैंक से पैसा समय से न मिलना। दूसरी स्थिति में पैसा मिलने पर ब्याज का मीटर चालू हो जाता है।
जाना और उसी समय सदुपयोग उद्गम चालू न होने पर ब्याज एवं मूलधन मिलाकर कर्ज दे से लद जाना। समय से कर्ज अदा न करने पर पैनल ब्याज इतना बढ़ जाता है कि बिजनेसमैन घबरा जाता है। अनेक सरकारी विभागों की अनुमति लेना बड़ा काम है। बिजली विभाग से बिजली का कनेक्शन भी लेना भी एक, एक कठिन है काम है। मशीन मशीनों के चयन में अगर गलती हो जाए तो परेशानी नुकसान निश्चित है। अपने कर्मचारियों के साथ व्यवहार में कुशलता नहीं होगी तो उत्पादन कम होगा या माल में की क्वालिटी में खराब होगी। यह भी देखा गया है कि किसी भी अच्छी कंपनी की मशीन को पैसे के लालच में स्थानीय मिस्त्री से ठीक करवाना महंगा पड़ जाता है। पूरी मशीन ही खराब हो जाती है और बिजनेसमैन परेशान हो जाता है। ये सारे प्रयोग बिजनेसमैन को असफल की ओर ले जाते हैं। कभी कभी तो उपयोग चालू, उद्योग चालू भी नहीं होता पाता और बीमार या बंद हो जाता है। लेकिन यदि फिर भी चालू रहा तो और उत्पादन भी की क्वालिटी नहीं ठीक हुई तो माल बाजार से वापस आ जाता, बिजनेसमैन परेशान हो जाता और अंत में असफलता ही उसे हाथ लगती। अगर असफलता से बचना है तो अपनी परेशानियों का कारण आप स्वयं ना बने। पुरानी मशीनों को खरीदना, स्थानीय मिस्त्री को उपकरण ठीक कराना, कर्ज को समय से चुक चुकता न करना, अपने उत्पाद की क्वालिटी को ठीक न कर रखना आदि बातों से बचें। असफलता के इन सभी कारणों से सचेत एवं सचेष्ट रहने की आवश्यकता है। जिस दू, जिस दूसरे बिजनेसमैन ने अपने ही जीवन में नई ऊंचाइयां प्राप्त की है और अपने जीवन काल में असफल भी हो गया, उस बिजनेसमैन के असफल होने के मूल कारण निम्न है। अब हम कारण जानेंगे उनका असफल होने के कारण क्या। पहला, अपने लड़कों को अपने जीवन काल में ही पूरा कार भार न देना। जब तक पूरा भार नहीं दोगे वे पूरी जिम्मेवारी का निर्वहन नहीं कर सकेगा। वृद्धावस्था में कार्य शक्ति कम होती जाती है, अतः लड़कों को कार्यभार समय से देना अति आवश्यक है। न देने पर असफलता निश्चित है। दूसरा, ऐसा भी देखा गया है कि युवा लड़के जब काम देखने देखना प्रारंभ करते हैं तो किसी महिला कर्मचारी के संपर्क में आकर अपना भविष्य खराब कर लेते हैं। काम के प्रति लापरवाह हो जाते हैं, अप, अपने ही उद्योग की कार्य संस्कृति को बिगाड़ देते हैं। पिता की वृद्ध होने के कारण ऐसे पुत्र को रोक नहीं पाते। अन्य कर्मचारी भी प्रेम प्रसंगों में अपरिचित नहीं रह, रहते और वे भी मालिक की कमजोरी को अनुचित लाभ उठाने का प्रयास करते हैं। इससे बदनामी होती है तथा उद्योग पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। तीसरा, यह भी देखा गया है कि पिता की कमाई के कारण पुत्र में आवश्यकता से अधिक रईसी आ जाती है। वह अपनी आमदनी से अधिक खर्च करता है, कर्ज में के रुपयों से ऐश करता है। नतीजा अनेक बार दिवालिया होने के रूप में सामने आ, आ जा आता है। मैंने देखा है कि कुछ लोग हवाई जहाज या फर्स्ट एसी में यात्रा करते हैं, केवल यह दिखाने के लिए कि वे बड़े रईस हैं। मैंने कई लोगों को, को आगे बढ़कर दान देते हुए देखा है, ताकि लोग समझे कि इनकी बड़ी कमाई है। यह झूठा है, दिखावा अफलातूनी है। खर्च असफलता का कारण बनाता है। अधिक रईसी दिखाने के कारण बिजनेसमैन अपनी जिम्मेवारियों और कर्तव्यों के प्रति लापरवाह हो जाता है तथा अपना खर्च भी आमदनी से अधिक बढ़ा लेता है। चौथा, नाम कमाने के चक्कर में कुछ बिजनेसमैन कई संस्थाओं की जिम्मेवारी अध्यक्ष या मंत्री बन ले बनकर ले लेते हैं। संस्था में चुनाव के समय बेतहाशा पैसा खर्च करके पद प्राप्त करते और फिर अधिक सक्रिय होने के कारण उद्योग या व्यापार पर ध्यान नहीं दे पाते। उद्यमियों को संस्था पर का भार तभी लेना चाहिए जब देख ले कि उद्योग या व्यापार पर बुरा असर नहीं पड़ेगा। अपने उद्योग को प्राथमिकता देने वाले का उद्योग कभी प्रभावित नहीं होता। पांचवा, यह भी देखा गया है कि कुछ लोग अपनी गिरती आमदनी के कारण अनावश्यक कर्ज ले प्रारंभ कर देते हैं, जिसके जिससे बाजार एवं समाज में साख बनी रहे। ऐसा अनुपयुक्ता कर्ज हमेशा परेशानी में डालना डालने का कारण बनता है। कर्ज को कभी भी अपनी पूंजी न समझे। कर्ज लेकर मकान बनाने, शादी करने जैसे अनु अनुत्पादकता कार्य न करें। कर्ज से आमदनी बढ़नी चाहिए ताकि ब्याज समेत मूल अदा कर सकें। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो असफल होना निश्चित है। छठा, उद्योग व्यापार के उसूलों के साथ कभी समझौता न करें। पहला वसूल है समय से कर्ज अदायगी तथा माल की खरीद का समय भुगतान। विश्वास माने जिसको देना आ गया, यानी समय से पेमेंट करना आ गया, उसको उद्योग व्यापार करना आ गया। मांग मांगने वाले को दोबारा अपने दरवाजे पर मांगने के लिए ना चढ़ने दे। समय से देना सीख जाए तो असफलता से बचे जाएँगे। जो समय से देना जानता है वही समय से उगाही का भी ध्यान रखता है। कभी अपने आत्मविश्वास में कभी कमी ना आने दे। परेशानी आती है और परीक्षा लेती है। धीरज से उसका सामना करें। ज्योतिषियों के चक्कर में न पड़े। जो ज्योतिषी अपना भाग नहीं जानता वह दूसरों का क्या बताएगा। अपने कर्म एवं अपने आचरण पर पूरा भरोसा रखें। कर्म एवं आचरण हमेशा नीचे गिरने से बच बचाएगा और असफल नहीं होने देगा। नौवां, अपना बड़प्पन दिखाने एवं दूसरों को नीचा दिखाने का प्रयास न करें। अगर ऐसा करेंगे तो अपने साथ वालों का विश्वास खो देंगे। दूसरों का विश्वास अर्जन करना ही बिजनेसमैन की पूंजी है। उपलब्धियों का श्रेय सहयोगियों को दे देने का प्रयास करें, इससे उनकी कर्तव्यनिष्ठा बढ़ेगी। यह प्रयोग सफलता का निश्चित मार्ग है। हमेशा याद रखें कि उपलब्धि क्रिया प्रधान होती है, कृपा प्रधान नहीं। तांत्रिकों, गुरुओं, ज्योतिषियों और झाड़ फूक करने वालों के फेर में समय बर्बाद न करें। मैंने स्वयं देखा है कि गुरु ने शिष्य की उपलब्धि का श्रेय तो लिया, लेकिन जब पतन हो गया तो उसका दोषी शिष्य को ठहरा। गुरु का के कारण विचार शुद्ध हो, व्यवहार व्यवहार कुशलता आए तो अच्छा है, लेकिन उसे शुद्ध गुरु सर्वथा मिलते कहाँ हैं। जब तक शिष्य दान दक्षिणा देता रहता है, गुरु भी गुरु भी उसकी पूछ करता है, किंतु आर्थिक स्थिति से कमजोर रहने पर शिष्य से मुंह मोड़ लेता है। अपने कर्म को ही अपना धर्म प्रधान एवं अपनी सेवा को ही अपनी पूजा बनाने वाला कभी असफल नहीं होता। ग्यारह, अपने सफलता आकर अपने कर्मचारियों को अपना सहयोगी माने। यह मान कभी न माने कि कर्मचारी केवल पैसे के लिए काम करता है, उसका भी अपना मान सम्मान होता है, उसका पूरा आदर करें। स्वयं को अनुशासन में रखें, तभी शासन भी ठीक से कर पाएंगे। उद्योग में खरीद बिक्री, उत्पादन, बही खाता, पैकिंग आदि विभिन्न विभागों में तालमेल ठीक न होने के कारण भी उत्पादन प्रभावित होता है। यह भी उद्योग की असफलता का कारण बनता है। सभी विभाग के कर्मचारी के साथ बैठकर तालमेल स्थापित करना अति आवश्यक है। संयुक्त परिवार के वृद्धों की अपेक्षा न करें। कमी के बावजूद वृद्धों का आदर सम्मान करें। जोश एवं होश में समन्वय स्थापित करें। वृद्धों का होश और उसका जोश जब साथ साथ चलेगा तो बिजनेसमैन की तरक्की को कोई नहीं रोक पाएगा। था किसी से झगड़ा ना करें, चाहे वह आपका क्रेता, विक्रेता या कर्मचारी क्यों ना हो। अगर मन ना मिले तो लेन देन करके आगे से, से व्यवहार करना बंद कर दें। झगड़ों और विवादों से स्वयं को विरत रखें। पंद्रहवा, आज के काम को कल पर ना टालें। अगर किसी कारणवश या नहीं निपटा सके तो प्रार्थना कर करके सो एक कि हे परमेश्वर, कल मुझे जीवित रखना ताकि बकाया काम पूरा कर सकूं। इस प्रकार दृढ़ निश्चय पूर्वक प्रार्थना करके सोएंगे सोएंगे तो आपका काम कभी पेंडिंग में नहीं रहेगा। ऐसे और भी अनेक कारण हो सकते हैं जिसके आ, जिस जिससे बिजनेसमैन असफल होते हैं होता है। यहाँ दिए गए इन कारणों पर जो ध्यान देगा उसके असफल होने का प्रश्न नहीं उठता। तीसरे प्रकार का बिजनेसमैन निरंतर आगे बढ़ता जाता है। उपरोक्त सारे दुर्गुणों से जो अपने बचा कर रखता है रखेगा उसकी पर, प्रगति को कौन अवरुद्ध कर सकता है। यदि उन असफल उद्यमियों के जीवन को नज़दीक से देखने का प्रयास करें तो एक बात निश्चित रूप से देखने को मिलेगी कि उनकी सफलता का राज उनकी कर्तव्य निष्ठा है। असफल व्यक्ति को कभी अपना आदर्श न बनाए। हमेशा ऐसे व्यक्ति को सीख लेने का प्रयास करें जो हमेशा अधिक सफल हो तथा अधिक ऊंचाई प्राप्त कर चुका हो। सफल बिजनेसमैन ही औरों को के लिए प्रेरणा स्रोत होता है। अक्सर बिजनेसमैन यह गलती कर बैठता है कि वह अपनी कमजोरी छिपाने के लिए किसी ऐसे उद्योग का उदाहरण देते देता है जो बीमार एवं बंद हो चुका है। संकल्प यह होना चाहिए कि हमारी तरह का कोई एक भी उद्योग अगर सफलतापूर्वक चल रहा है तो हमारा क्यों नहीं चलेगा। यह संकल्प कभी भी बिजनेसमैन को असफल नहीं होने देगा। संकल्प शक्ति जीवन के स, में सफलता संकल्प से आती है। एक ही कार्य को कर रहे विभिन्न व्यक्तियों की सफलता का परिणाम उसकी संकल्प शक्ति के अनुसार मिलता है। यदि किसी कार्य को किसी की देखा देखी से बेमन से या आधे अधूरे संकल्प के साथ किया जा रहा है तो कार्य में सफलता संदिग्ध ही है। संकल्प से जुड़ा प्रयास तमाम विघ्न बाधाओं के बीच भी अपनी सिद्धि से पूर्व न तो शिथिल होता है और न ही रुकता है। संकल्पित व्यक्ति की हृदय भावना, बुद्धि की विचार विचारना, मन की आशंका, प्राणों का आवेग, शरीर के का पुरुषार्थ सब मिलकर लक्ष्य संधान की दिशा में एकजुट हो होकर चल पड़ते हैं। इस तरह संकल्प शक्ति का प्रयोग एक ऐसे ऐसी प्रक्रिया है जिसमें समस्त विकल्पों का अभाव होता है, जहाँ सामने का एक सामने एक लक्ष्य, एक उद्देश्य, एक मंजिल होती है और अस्तित्व की सूची समूची शक्ति उसको पूर्ण रूप पूर्ण करने के लिए लिए कटिबद्ध होती है। वही कठिन कर्म भी संकल्पित होने का के साथ ही आसान बन जाता है। वस्तुतः संकल्प शक्ति व्यक्ति के लिए कोई कार्य कठिन या असंभव नहीं होता। संकल्पशील व्यक्ति अपनी सबसे बड़ी दुर्बलता को अपनी सबसे बड़ी शक्ति में बदल सकता है। इसके कई उदाहरण भारतीय इतिहास में देखने को मिलते मिलते हैं। चाणक्य ने अपनी शिखा खोलकर प्रण किया कि जब तक नंद वंश का नाश नहीं कर दूँगा तब तक अपनी शिखा नहीं बांधूँगा और नंद वंश के राजा महानंद का सिर अपनी तलवार से काटने के बाद ही चाणक्य ने अपने शिखा बांधी। नेपोलियन ने विजय यात्रा के दौरान कहा था कि असंभव शब्द केवल शब्दकोश में होता है। आल्प्स पर्वत को कोई पार नहीं कर सका था, लेकिन नेपोलियन ने संकल्प ने आल्प्स पर्वत को भी पार कर दिखाया। इतिहास में ऐसे अनगिनत उदाहरण भरे पड़े हैं जिन्होंने अपनी संकल्प शक्ति के बल पर अपने लक्ष्य तक पहुँच कर ही विराम एवं विश्राम लिया। संकल्प करने पर शक्ति का विस्फोट होता है। संकल्प शक्ति के प्रयोग में त्रुटि विपरीत विपरीत परिणाम भी ला सकती है, जिससे घाघत घातक असफलता, असफल परिणाम जीवन को विफलता और निराशा एवं कुंठा से भर देते हैं। यह स्थिति वास्तव में आधे अधूरे मन से किए गए एवं विफल संकल्पों का नतीजा है। संकल्प लेकर उसे तोड़ देना अर्थात अपने लक्ष्य को बीच में छोड़ देना स्वयं को धोखा देना जैसा है। संकल्प के प्रयोग में कभी जल्दीबाजी न करें। बिना लक्ष्य का सही निर्धारण किए उसके औचित्य के प्रति बिना आश्वस्त हुए अपनी शक्ति सामर्थ्य को बिना आके संकल्प के ले बैठना और कार्य क्षेत्र में कूद पड़ना समझदारी का कदम नहीं। अंततः यह असफलता, निराशा एवं जह गहसाई का ही कारण बनता। संकल्प के प्रयोग में कछुए सी मंद गति भी ठीक नहीं है। संकल्प केवल प्रेरणा, कल्पना, योजना या अनुकूल परिस्थिति की प्रतीक्षा में टालता रहे, यह भी उचित नहीं है। लक्ष्य स्पष्ट हो, इसके औचित्य के प्रति भी आश्वस्त हो। लक्ष्य में अपने कल्याण के साथ दूसरे का भी हित जुड़ा हो, तभी अंतरात्मा में निहित शक्तियाँ एकजुट होकर लक्ष्य संधान के लिए सक्रिय होती हैं। जो ठान लिया अब उसे पूरा करके ही दम लेना है।
संकल्प के साथ विकल्प कार्य सिद्धि में बड़ा अवरोध उत्पन्न करते हैं। वीर कोलंबस जब अपने साहसिक अभियान में भारत की खोज में निकला और महीनों की असफल समुद्री यात्रा के बाद मंजिल दूर दूर तक नहीं दिखाई दी तो सहयात्री की हिम्मत जवाब दे गई। वे विकल्प की तलाश में वापस लौट चलने की बात सोचने लगे, किंतु वीर नायक कोलंबस का जवाब सहयात्रियों में नई चेतना फूकने वाला सिद्ध हुआ। कोलंबस का का स्पष्ट जवाब था कि पीछे मुड़ने के बजाय वह या तो जहाज़ को ही समुद्र में डुबा देगा, पसंद करेगा या फिर बुझ दिलों को उठाकर समुद्र में फेंक देगा। ऐसे अटल एवं अपराजित निश्चय के साथ बढ़ रहा कोलंबस का अभियान अंततः समुद्र के किनारे अपनी मंजिल तक पहुँच ही गया। यह बात दूसरी है कि यह भारत के बजाय अमेरिका का तट था। विकल्पहीन संकल्प की स्थिति असंभव लगने वाले कार्यों को भी संभव बना देती है। वास्तव में तमाम अवरोधों एवं प्रतिकूलों के बीच ही संकल्प की प्रतीक्षा होती है। कहावत प्रसिद्ध है कि शांत समुद्र ने कभी श्रेष्ठ नाविक तैयार नहीं किए हैं। संकल्प की दुर्गुणों को त्यागने एवं सद्गुणों को अपनाने में सहायक सिद्ध होती है। अतः व्यक्तित्व का विकास संकल्प के साथ करें। यह निर्विवाद है कि असफलता का मूल मंत्र दृढ़ संकल्प है। जागरूकता। जागरूकता शब्द का अर्थ है हर कार्य के प्रति सचेत एवं सचेष्ट रहना। सचेत का अर्थ है अपने कर्तव्य का बोध और सचेत का अर्थ है अपने कर्तव्य को निष्पादन के लिए प्रयासरत रहना। केवल कर्तव्य बोध का होना ज़रूरी है। यह ज्ञान अर्थहीन है जो कर्म के प्रति पादन न हो। अतः ज्ञान का हस्तांतरण कर्म के में होना ही जागरूकता है। क्या जागरूकता के अभाव में किसी भी क्षेत्र में आगे नहीं बढ़ा जा सकता? राष्ट्रपति से लेकर सामान्य आदमी तक यह देखने में आता देखने में आता है कि हमारी जागरूकता ही हमारी प्रगति का कारण है। अनेक बार यह देखने में आता है कि पिता द्वारा प्राप्ति प्रसिद्धि और उपलब्धि पुत्र के ने आगे और हासिल करने के बजाय घटा दी। इसका कारण केवल जागरूकता का अभाव है था। वे अपने कर्तव्य और कर्म के प्रति सचेत एवं सचेष्ट नहीं रह पाए। अनेक लोग जिनका बचपन साधारण था, जैसे महात्मा गांधी एवं सरदार पटेल, ये अपने जीवन में इंसानियत के सर्वोच्च शिखर पर पहुँचे। इसका मूल कारण था जागरूकता। जागरूकता के साथ पर, परमार्थ का जो जोड़ना सोने में, में सुहागा होता जाता है होता है।
ध्यान रखें कि पर, प, परमार्थी होने के लिए भी जागरूक होना आवश्यक है। हम चाहे स्वार्थी हो चाहे परमार्थी, हमारा लक्ष्य स्पष्ट होना चाहिए और उस लक्ष्य के को प्राप्त करने के लिए सतत जागरूकता की ज़रूरत होती है। उद्योग, व्यापार, राजनीतिक, धर्म, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में आगे बढ़ने की एकमात्र कुंजी जागरूकता। कोई भी की क्रिया करने के से पूर्व उसका चिंतन चिंतन के उपरांत दूसरों से चर्चा या लेखन, उसके बाद उसका क्रियान्वयन यानी जागरूकता का अर्थ है मनसा वाचा कर्मणा। चिंतन चिंतन को कर्म में रूपांतरित करना और वह भी समय से, काम को समय से न करना भी जागरूकता का अभाव है। बहुत से लोग दीर्घ सोची होते हैं, वे कोई निश्चय ही नहीं कर पाते। ऐसा ऐसे दोनों ही दीर्घ सोची या निश्चय न करने वाले जागरूक नहीं हो कहे जा सकते हैं। अतः जागरूकता ही उन्नति एवं प्रगति के कारण है और इसका अभाव ही बिजनेसमैन के पतन एवं अवनति का कारण। अतः जीवन को सार्थक एवं सफल बनाना है तो हर वक्त उसे जागरूकता रहना पड़ेगा। बिजनेसमैन सफलता उसके जागरूक रहने पर का प्रमाण है। कभी कभी जागरूक व्यक्ति भी असफल होते हैं, किंतु विफलता के बाद निराशा या हताशा नहीं होते। वे अपनी सफलता के लिए निरंतर प्रयास करते रहते हैं। यही कारण है कि हम हम सफल व्यक्तियों को ही स्मरण करते हैं, असफल व्यक्ति को इतिहास के धारा में विलीन हो जाते हैं। अपने व्यवसाय के प्रति ईमानदार होना ही जागरूकता है, यानी जो जागरूक नहीं है वह ईमानदार भी नहीं है। हम किसी भी तरह से जागरूकता का अर्थ समझने की चेष्टा करें तो केवल एक ही अर्थ समझ में आएगा कि समर्पित भाव से जागरूक होकर अपना व्यवसाय करने वाला व्यक्ति ही जीवन में प्रगति करता है तथा सफल होता है। सफल बिजनेस बिजनेसमैन और शिक्षा। सर्वोच्च स्थान पर पहुँचने के लिए ये उच्च शिक्षा में श्रेष्ठता का होना जरूरी नहीं है। हाँ, शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षक को उच्च शिक्षा में श्रेष्ठ होना आवश्यक है, लेकिन उद्योग के लिए के अनेक गौरव पुरुष जैसे धन घनश्याम बिरला, धीरूभाई अंबानी, जे आर डी टाटा, साहू शांति प्रसाद जैन, श्री रामकृष्ण डालमिया आदि उच्च शिक्षित व्यक्ति नहीं थे। उद्योग में ही नहीं, राजनीतिक में भी देश का संचालन करने, चाहे का, कामराज हो या लाल बहादुर शास्त्री, बाबू जगजीवन राम हो या श्रीमती इंदिरा गांधी, इन सब की शिक्षा बीए तक ही थी।
लेकिन पूरे देश का संचालन इन्होंने सफलतापूर्वक किया। मैंने अपनी माँ को देखा हुआ अपना हस्ताक्षर नहीं भी नहीं कर पाती थी, लेकिन समझदारी से अच्छे अच्छे उच्च शिक्षित भी उनका मुकाबला नहीं कर पाते थे। स्वामी रामकृष्ण परमहंस, कबीर रैदास आदि कितने शिक्षित थे, लेकिन आध्यात्मिक क्षेत्र में शिखर पर थे। मैं जानता हूँ कि वाराणसी में में जितने भी देश विदेश के से उच्च शिक्षित बिजनेसमैन आए, एक भी बिजनेसमैन सफल नहीं हो सके, बल्कि उन लोगों ने अपनी कमाई तो गंवा दी ही थी, कर्जदार होकर अन्यत्र चले गए। बिजनेसमैन होने की अर्हताएँ। पहला, आज का काम आज ही समाप्त करने की चेष्टा की जानी चाहिए। काम को कल पर टालने की प्रवृत्ति घातक होती है होगी। परेशानियाँ आना स्वाभाविक है। परेशानियों का सामना करना तथा संघर्ष करते हुए आगे बढ़ बढ़ते रहने की प्रवृत्ति विकास और सफलता के लिए जरूरी। परेशानियाँ से घबराकर काम को बीच में छोड़ना अनुचित है। अपने पूरे समय एवं पूरी क्षमता का उपयोग करने की कला का विकास करना ही प्रत्येक बिजनेसमैन के लिए आवश्यक है। चौथा, किसी भी उद्योग में प्रबंधन की सफलता हेतु सभी को साथ लेकर चलने की क्षमता विकसित करना आवश्यक है। पाँच, अपने से श्रेष्ठ का उदाहरण सामने रखना तथा वहाँ पहुँचने का प्रयास करना बिजनेसमैन का कर्तव्य है। कोई काम कोई कम काम करता हो या सहयोग न करता हो, फिर भी उससे टकराव से बचना आवश्यक है। सातवां, सरकारी विभाग से सहयोग सहयोग करने और राजनीतिक व्यक्तित्वों की आलोचना से बचने से अनेक उलझनों को टाला जा सकता है। आठवां, प्रबंध एवं ज्ञानी लोगों को सम्मान देना ताकि उनके ज्ञान के आलोक में उद्योग का विकास एवं विस्तार हो सके। अपने सहयोगी कर्मचारियों को क्रम कर्मयोगी बना देगा ताकि वे पूरे मनोयोग से अपने पूरी क्षमता का उपयोग कर सकें। प्रत्येक पुरुष में बैठे महापुरुषों को जागृत कर देना ताकि वह क्रम कर्मयोगी की तरह काम कर सकें। ग्यारह, आजकल सामंती जमाना नहीं है कि चाबुक मारकर काम लिया जाए। अपनी व्यवहार कुशलता से कर्मचारी की योग्यता एवं गुणों के चर्चा से उसमें कर्म बोध कर्तव्य बोध की विकसित करना जरूरी है। नई नई तकनीकों को अपनी आवश्यकता अनुसार बिजनेस में ग्रहण करें ताकि उत्पाद की गुणवत्ता और उत्पादकता बढ़े तथा उत्पादन खर्च में कमी आए। अपने सहयोगी कर्मचारियों की सुख सुविधा एवं सम्मान का भी ख्याल रखें। आ, उनके प्रति उदार भाव हो। यह याद रखें कि कर्मचारी केवल पैसे के लिए नहीं आ, काम नहीं करता, उसका भी अपना मान सम्मान होता है, उसका आदर करें। चौथा चौदह बिजनेसमैन ख्याल रखें कि दूसरों पर शासन करने से पहले ए, स्वयं को अनुशासन में रखना जरूरी है। जो अनुशासन में नहीं रह रह सकता वह शासन भी नहीं कर सकता। पंद्रह उद्योग याद रखें कि कांटों के बीच ही गुलाब खिलता है एवं कीचड़ में कमल खिलता है। सारे विरोधियों के बीच भी अपने उद्योगों को सफलतापूर्वक चलाना विरोध कोई व्यवस्था न, होता ही नहीं। सोलह अगर शिक्षा के क्षेत्र में श्रेष्ठता लानी है तो उच्च शिक्षा के देने के बजाय उसे संघर्षशील बनाने की शिक्षा दी जाए। उसे यह बताया जाए कि दुनिया का सुंदरतम एवं सुगंधित फूल गुलाब कांटों के बीच ही खिलता है। जो फूल कांटों के बीच न खिल सके उसे गुलाब के, के जैसा महत्व नहीं मिलता। अगर बुद्ध ने बुद्ध ने राजमहल पत्नी पुत्र को छोड़कर कठिन तपस्या न हो, हो तो सारे विश्व में मान्य एवं पूजनीय न हो पाते। सत्रहवां मैंने देखा अपनी प्रशंसा करके दूसरे को, को प्रभावित करके करने के बजाय उसी के प्रशंसा से उसको प्रभावित करना ज़्यादा असरदार है। अठारह अगर आप आपके पास कोई व्यक्ति समस्या लेकर आया तो पहले उसकी सुनिए तब अपनी बात कहिए। अगर बिना उसकी सुने आप अपनी बात कहने लग जाएंगे तो आपकी बात उसे प्रभावित नहीं कर पाएगी। पहले अपनी बात कहने का मौका देकर उसका पात्र खाली कर दीजिए। मैं बहुत से सुझाव देकर इस विषय को बोझिल नहीं बनाना चाहता, केवल इतना कहना चाहता हूँ कि शिक्षा उच्च शिक्षा का हो का होना उद्योग के क्षेत्र में अनिवार्य नहीं। संघर्षशीलता और समस्याओं से भागने की बजाय उनका सामना करने की क्षमता का विकास करना बिजनेसमैन को सफल बनाने में हमेशा सहयोग रखेंगे। अब विपणन या विक्रय कला के बारे में जानेंगे। अगर विपणन न हो तो व्यापार चल नहीं सकता। हमें बता बताना यह है कि विपणन करें कैसे। नए प्रकार के उत्पादन के लिए ग्राहकों में जागृति पैदा करने की आवश्यकता है। चाय जब पहली बार देश में आई तो शहर में मध्य में चौराहों पर निःशुल्क पिलाई गई। अब जब पीने की चाह पैदा हो गई तो ग्राहक ने उसे अपने पास खरीदना शुरू कर दिया। इसी तरह जब मिल मिनरल वाटर बिकने लगा तो साधारण पानी पानी और मिनरल वाटर का फ़र्क भी लोगों को समझ में आ गया। अब शादियों में मिनरल वाटर ही देना पड़ता है। दूसरे अन्य उत्पादों के मुकाबले यदि बाज़ार में अपना माल बेचना है तो गुणवत्ता पैकिंग एवं कीमत ही माल के बिकने का आधार बनेगी। एक बार आधार बनने पर सप्लाई लाइन को बरकरार रखना पड़ेगा, नहीं तो आपके उत्पादन की कमी का लाभ कोई अन्य उत्पादक उठा लेगा। अपने उत्पादन के विक्रय के लिए और विज्ञापन का सहारा लेना पड़ेगा। इसके लिए प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया दोनों प्रकार के दोनों का उपयोग किया जा सकता है। आखिर उपभोक्ता को अपने माल का परिचय देना तो ही है। परिचय कराने के लिए के लिए कई अन्य तरीके भी हैं, जैसे हैंडबिल, पोस्टर, डिस्प्ले मटेरियल तथा ट्रेड फेयर आदि में शामिल होना। ग्राहकों का तीन किस्म है, साधारण उपभोक्ता, औद्योगिक उपभोक्ता तथा सरकार, जिसमें सेना, रेलवे, प्रदेश सरकार आदि सभी आ गए। इन तीनों में मार्केटिंग का प्रचार और प्रचार अलग अलग होते हैं। समान उपभोक्ता अपने उत्पाद को बेचने के लिए हमें सर्वप्रथम चयन करना पड़ेगा कि आप कितने क्षेत्र में माल बेचना चाहते हैं। क्षेत्र जितना कम होगा वहाँ उतने ही प्रभावशाली उपभोक्ताओं से संपर्क बढ़ेगा। जितने क्षेत्र जितना बढ़ाते हैं जाएँगे उतना ही खर्च बढ़ेगा, विक्रय प्रतिनिधि बढ़ बढ़ेंगे तथा प्रचार सामग्री भी बढ़ेगा, विक्रय का जोखिम भी बढ़ेगा। उत्पादन के विक्रय तथा व्यवसाय में पकड़ी पकड़ भी उतनी ही कमज़ोर होती जाएगी। विक्रय प्रतिनिधि बोलेंगे कि उत्पादन बढ़ेगा तो क्षेत्र बढ़ेगा पड़ेगा, लेकिन उस समय देखना होगा कि क्षेत्र बढ़ाना आवश्यक है या उसी क्षेत्र में गहन मार्केटिंग करना। इस मार्केटिंग का एक बड़ा लाभ होगा कि उस क्षेत्र में माल की पकड़ हो जाएगी और ग्राहक दुकानदार पर जाते ही उसी माल की मांग करेगा। यहाँ गहन मार्केटिंग का तात्पर्य है कि अपने उत्पाद को केवल शहरों तक सीमित न रखना। हमारे देश की सत्तर प्रतिशत आबादी आज ही गाँव में बसती है। अभी कृषि उपज बढ़ाने के कारण आय में बढ़ोतरी हुई, अतः गाँव गाँव में भी माल विक्रय करने की संभावना उतनी ही है जितनी शहरों के इलाके में। गाँव में बिक्री बढ़ाने के का एक लाभ और कि प्राय उत्पादन उत्पादक गाँव में नहीं जाते हैं तथा अपने उत्पाद को शहरों तक सीमित रखते हैं, अतः गाँव में प्रतिस्पर्धा की संभावना कम होती है। दूसरा लाभ यह होगा कि गाँव से मांग उठा उठा उठेगी तो शहर वाले वितरक एवं दुकानदार उस उत्पाद को रख को रखने के लिए निवेश विवश होंगे। किसी उत्पाद की अच्छी बिक्री का पैमाना क्या है? क्षेत्र विशेष में एक ही प्रकार का के अन्य उत्पादों के मुकाबले किसी खास ब्रांड के वैसे उत्पाद के विक्रय का शेयर सबसे अधिक हो। अगर किसी खास ब्रांड का शेयर पचास प्रतिशत से ज़्यादा है तो उस क्षेत्र में उस ब्रांड की पकड़ मजबूत है। इसी कर तर्ज पर अपने उत्पाद की पकड़ बढ़ाते जाएँ तथा माल के उत्पादन अनुसार अपने विक्रय के क्षेत्र का भी विस्तार करते रहें।
यह भी देखने देखने को मिल, मिला है कि एक क्षेत्र में एक बॉन्ड अगर ज़्यादा प्रचलित है, दूसरे क्षेत्र में उसका अधिक प्रचलित होना आवश्यक नहीं है। किसी भी ब्रांड के किसी भी क्षेत्र विशेष में प्रचलित होने के कई कारण होते हैं, जैसे नियमित माल की सप्लाई करना, माल की गुणवत्ता को बना कर रखना, प्रचार द्वारा उत्पादन को उपभोक्ता तक पहुँचाने पहुँचाते रहना, पैकेजिंग को आवश्यकता एवं समय की मांग के अनुरूप बनाए रखना। किसी भी उत्पादन के किसी भी क्षेत्र में पिट जाने के कई कारण होते हैं, जैसे क्वालिटी की गिरावट, माल की सप्लाई में निरंतर अभाव, इससे उस क्षेत्र में दूसरे उत्पादक घुस जाएगा और अपनी पकड़ बना लेगा। हमेशा जागरूक रहना होगा कि जिस क्षेत्र में हमारा उत्पाद एक बार प्रचलित हो गया वह पिटने नहीं पाए। अगर पिटता है तो यह मानकर चलना पड़ेगा कि कहीं ना कहीं हमारे अंदर कमजोरी है। विक्रय के क्षेत्र में विस्तार आवश्यक के अनुरूप करते हैं। सतत सावधान रहें कि क्षेत्र में आपके माल की पकड़ घटने न पाए। औद्योगिक उपभोक्ता को माल बेचने का तरीका बिल्कुल भिन्न है। औद्योगिक उपभोक्ता पहले माल बनाने वाले की क्षमता देखेंगे, उसके बाद उत्पाद की क्वालिटी देखेंगे तथा अन्य उत्पादों के मुकाबले उसकी कीमत देखेंगे। सारी व्यवस्था अनुकूल होने के पर ही वे उत्पाद खरीदते हैं। प्राय यह दे यह भी देखने को मिलता है कि औद्योगिक उपभोक्ता किसी एक पर का सप्लायर का आश्रित नहीं रहता। इसका कारण यह है है कि सप्लायर के उत्पादन में दिक्कत आने या औद्योगिक उपभोक्ता का उत्पादन भी प्रभावित हो जाएगा। दो तीन उत्पादकों से माल लेने पर माल का रेट की पोल भी खुल जाती है तथा सप्लायर को भय रहता है कि अगर हम में को, कोई गड़बड़ी की तो दूसरा उत्पादक पूरी ताकत से घुस जाएगा। औद्योगिक उपभोक्ता को ब्रांड उतना प्रभावित नहीं करता जितना उसके माल की क्वालिटी, रेट तथा आवश्यकता के अनुरूप सप्लाई करने की क्षमता। यह भी देखा गया है कि ब्रांडेड माल के मुकाबले अन्य उत्पादन भी अच्छे होते हैं। ब्रांड की कद्र सामान्य उपभोक्ता जितना करता है उतना औद्योगिक नहीं करता। औद्योगिक उपभोक्ता को माल सप्लाई करने के में माल के निर्माता को भी एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि किसी का ए, किसी एक उपभोक्ता पर ही वह आश्रित न रहे तथा एक उपभोक्ता की खरीद में दिक्कत आने पर वह दूसरे उपभोक्ता को सप्लाई दे सके। निर्माता को सदैव ख्याल रखना चाहिए कि कि उसके माल की शिकायत चाहे सामान्य उपभोक्ता से आए या औद्योगिक उपभोक्ता से, तत्काल उस ध्यान पर दे। शिकायत अगर सच है तो उसे तत्काल दूर करें। माल बेचने से ज़्यादा महत्वपूर्ण है शिकायत को दूर करना। कभी ऑर्डर से अधिक माल की सप्लाई न करें। अधिक माल भेजे देने पर माल की कद्र कम हो जाती है। माल के विक्रय एवं निर्धारित पॉलिसी का पालन करें। पॉलिसी पालन में ढील देने से उपभोक्ता को निर्माता कंपनी के प्रति संज्ञान हो जाएगा, जो किसी भी हालत में उचित नहीं है। माल को जितना नगद बेचेंगे उतना ही माल की कद्र बढ़ेगी और तथा जितना उधार बेचेंगे उतना कद्र घटेगी। हम लोगों को बचपन में बुजुर्गों ने बताया कि उधार में अंधार यानी उधार बेचने में अंधेरा है। अगर उसका उधार देना ही पड़े तो पो, पोस्ट डेटेड चेक ले, लेना ज़्यादा हितकारी रहेगा। यह भ्रम निकाल दे कि बिना उधार दिए माल बिकेगा नहीं। यह भी भ्रम निकाल दे अगर दूसरा कोई उधार दे रहा है तो हमारा उत्पाद नगद कैसे बिकेगा। बिजनेसमैन की इच्छा शक्ति, माल की क्वालिटी, नियमित सप्लाई, व्यवहार आदि दूसरे के उधार के मुकाबले उपभोक्ता के माल को नगद खरीदने के लिए विवश कर देगा। यह उद्योग प्रयोग मैंने स्वयं करके देखा है और मुझे सफलता मिली। आप भी इसे आजमा कर देखें। अपने वितरक या एजेंट को की भी कीमत लेकर ही माल दें। उसका पैसा फंसेगा तो वह भी जी जान माल बेचने की चेष्टा करेगा। नहीं बिकेगा तो वितरक ही आपके माल के में ऐब निकालने की चेष्टा करेगा तथा हो सकता है माल वापस कर करने की बात करने लगे। अतः उधार न दे देना पड़े तो अच्छा है। आज तक उधार बेचकर कोई ज़्यादा आगे नहीं बढ़ सका। मार्केटिंग के लिए विक्रय प्रतिनिधि का चयन खूब ठोक बजाकर करें। कारण ज़्यादातर विक्रय प्रतिनिधि घोपलाबाज होते हैं। विक्रय प्रतिनिधि का सुपरविजन करना अनिवार्य है ताकि उसे भय रहे कि मेरा बयान गलत न हो जाए। विक्रय प्रतिनिधि के विक्रय के लिए नृत्य का ब्यौरा भेजने का अनिवार्यता होनी चाहिए। ट्रेड फेयर में अवश्य जाना चाहिए क्योंकि इससे उत्पादन की पहचान बनती है तथा दूरदर्शी खरीदार मिलने की संभावना बढ़ती है। उत्पादन को अपने उत्पादन की इमेज भी बनाकर रखनी चाहिए। D C W caustic soda बनाने की कंपनी है। इसके जीएम ने अपने विक्रय प्रतिनिधि के सारे हिंदुस्तान से बुलाया। दरअसल उनके सामने कास्टिक सोडा बेचने की समस्या थी। विक्रय प्रतिनिधि की शिकायत थी, उनका उत्पादन बिक नहीं रहा है। उनके इस कथन का प्रतिकार करते हुए जीएम ने कहा कि यह माल बिकने लगेगा तो बेच लेंगे, आप लोगों की क्या ज़रूरत पड़ेगी। You must justify your responsibility. हम लोग अपने पहले कपड़ा धोने का साबुन बनाते थे। हमने हमने टाटा कंपनी की साबुन तेल की एजेंसी ली। उस समय जमा उस ज़माने में टाटा जैसी कंपनी की एजेंसी मिलना बड़े सम्मान की बात थी। लोगों ने टाटा कंपनी की की शिकायत की कि आपने ऐसे आदमी को एजेंसी दी जो स्वयं अपना साबुन बनाता है। तो कम तो कंपनी के जीएम ने कहा, वे गाँव में जाकर अपना सस्ता साबुन बेचते हैं तथा लोगों को सोप माइंडेड बनाते हैं ताकि वे अच्छा साबुन खरीद सकें। एक अपना अनुभव लिखता हूँ। हमारे पास पा, पार्ले बिस्कुट की एजेंसी थी। पार्ले का एक का माल उधार नहीं भी नहीं बिकता। ब्रिटेनिया बिस्कुट अपना माल नगद बेचता था। मैंने सोचा कि पार्ले की माल की क्वालिटी अच्छी है तो बिकता क्यों नहीं। मैंने बाज़ार में गया, अपने थोक खरीदारों से मिला, उनका हाल चाल लिया, ऑर्डर लिया, परंतु तुरंत माल की सप्लाई किया। परंतु कंपनी के डेगलर और पोस्टर दुकानों का यथा स्थान लगवा दिए। दुकान के सामने तथा जार के जार में खुला माल भी पार्ले का रखवा रखवाया। मात्र तीन माह में ब्रिटेनिया की हालत खराब हो गई और पार्ले की बिक्री छः गुनी बढ़ गई। मेरे प्रयोग को कोई भी करके देख सकता है, सफल होना निश्चित है। सरकार को विक्रय प्रदेश सरकारों की हालत खास्ता है। अगर आपके उत्पादन प्रदेश सरकार ने लिया तो भुगतान में दिक्कत आएगी। वहाँ बिना कमीशन के न ऑर्डर मिलता है और न पैसा। मैंने अक्सर उत्पादों को उत्पादकों को फेल होते देखा है क्योंकि उन्हें समय पर प्रदेश सरकार से भुगतान नहीं मिलता। अतः प्रदेश सरकार को माल बेचते बेचते समय अत्यधिक सावधानी बरतें, चाहे सरकार हो या रईस, पेमेंट जो समय से दे वही सबसे बढ़िया होता है, वरना गलत एवं पैसा न चुकाने वाली पार्टी या सरकार से धंधा करना बंद कर दे। केंद्र सरकार का साख अच्छी है, पेमेंट समय से मिल जाता है। आजकल विक्रय मैनेजर की तनख्वाह सबसे अधिक होती है। अन्य उत्पादों की प्रतियोगिता भरे वातावरण में अपना माल बेचना कठिन काम है। किसी भी उद्योग का पक्का माल समय से नहीं बिकेगा तो निश्चित रूप से से उत्पादन प्रभावित हो जाएगा। किसी भी उद्योग की उत्पा सफलता उसके विक्रय विभाग पर निर्भर करती है। विक्रय विभाग उत्पादन की मांग बढ़ाएगा ताकि उत्पादन बढ़ सके। ख्याल रखें, बना हुआ पक्का माल फैक्ट्री में रहना रहने ना पाए, अग्रिम बेचकर रखें ताकि उत्पादन होते ही सप्लाई हो जाए। किसी भी उद्योग का मेरुदंड उसका सफल विक्रय विभाग है।
हड़ताल से बचें। हड़ताल किसी भी किसी का हित नहीं साधती। हड़ताल के कारण उद्योग बंद हो जाते हैं, गरीब मजदूर बेरोजगार हो जाते हैं, सरकार को राजस्व में कमी आती है, उद्यमियों को उद्यम लगाने के प्रयास में विपरीत प्रभाव पड़ता है, बैंक एवं वित्तीय संस्थाओं को पैसा डूब जाता है। ऐसे भी देखा गया है कि बिजनेस मैन अपनी पूंजी गंवाकर कर्जदार हो जाता है। किन गलतियों के कारण हड़ताल होती है उसका एक प्रत्यक्ष उदाहरण है। एक कर्मचारी को रेलवे स्टेशन पर कोयले की कोयले की देखभाल के लिए भेजा जा गया। छोटे बच्चे तथा औरतें कोयला बीनने लगी तो वह कर्मचारी लाठी लेकर उन्हें भगाने लगा और नीचे बिछे सिग्नल के तारों में उलझकर गिर गया। चोट के कारण कारण कार्य में अनुपस्थित रहा और तथा दवा और इलाज में काफ़ी पैसा लगा। उसके मालिक ने अनुपस्थिति का पैसा काट लिया, इलाज का खर्च भी नहीं दिया और मांगने पर सवाल किया कि तुम्हें कोयले की निगरानी करने के लिए भेजा था या गिरकर चोट खाने को। कर्मचारी के प्रति मालिक का इस प्रकार का रवैया रवैये के कारण कर्मचारी में असंतोष बढ़ना स्वाभाविक है। इस असंतोष की परिणति हड़ताल में हो गई। मुख्य बात थी कि कर्मचारी के प्रति नियोक्ता का दृष्टिकोण मानवीय नहीं है। याद रखें, कर्मचारी केवल पैसे के लिए नहीं काम करता, वह भी अपना मान सम्मान, कर्मचारी के मान सम्मान की रक्षा करना उसके मालिकों का फर्ज है। आप कोशिश करें कि आपका कर्मचारी संतुष्ट रहे। अगर वह संतुष्ट होगा तो अपने परिश्रम से आपको अधिक उत्पाद देगा। उसकी कोई मांग भी होगी तो मिल बैठकर उसका हल निकाल निकल आ जाएगा। हड़ताल करने की नौबत नहीं आएगी। कर्मचारी किसी प्रकार की शिकायत लेकर आए तो उसे ध्यानपूर्वक सुने तथा संतोषजनक उत्तर देने का प्रयास करें, किंतु उसकी परेशानी सुने बिना समझाने का प्रयास न करें। उसकी बात सुन लेने से उसका पात्र खाली हो जाएगा और तब वह आपकी बात ग्रहण करने की स्थिति में होगा। अधिकांश कर्मचारी केवल समस्या लेकर आते हैं और मालिकों को तंग करते हैं। ऐसी स्थिति में आप कर्मचारी से कहें कि आप समस्या के साथ अपनी दृष्टि में जो समाधान हो लेकर आए। उसके बाद वे केवल वही समस्या लेकर आएँगे जो वास्तविक होगी। आप विश्वास रखें कि समस्या है तो समाधान भी है, बीमारी है तो उसका इलाज भी है, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि समस्या का या बीमारी को उसकी प्रारंभिक अवस्था में ही ठीक कर ले। समस्या को फुंसी से फोड़ा न होने दे। हमेशा निशाने से ऊपर सीधे हो तो निशाने तक ही पहुँच पाएँगे। जब भी शिक्षा ग्रहण करें तो अपने से अधिक सफल बिजनेसमैन से ग्रहण करें। हड़ताल से बचना चाहते हैं तो ऐसे बिजनेसमैन से संपर्क करें जिसके प्रतिष्ठान में कभी हड़ताल नहीं होती है होती। स्वयं देखें कि, कि उसका अपने कर्मचारी के प्रति कैसा व्यवहार है। जब कर्मचारी में यह भावना पैदा करेंगे तो आप अपने सुख दुख के साथी ही है तो उस उनका नज़रिया भी अपने प्रति सहयोगात्मक हो जाएगा। मालिक मालिक और मजदूर का बड़ा नाजुक रिश्ता है। इस रिश्ते में न कभी खटास आए और न कभी ही कमी आए। मालिक मजदूर किसी के पास प्रति अविश्वास न पनपे। कर्मचारी को समझने में कभी क्रोध का आश्रय न ले। क्रोध में बोध समाप्त हो जाता है और वह कभी भी हित साधन नहीं करता। कर्मचारी अगर संतुष्ट है तो वह अपनी पूरी क्षमता से काम करेगा। बिजनेसमैन को अपने अच्छे व्यवहार, मानवीय दृष्टिकोण और उदार भावना से कर्मचारी को संतुष्ट रखना चाहिए। हड़ताल का सीधा संबंध बिजनेसमैन के व्यवहार एवं एवं भावना से जुड़ा है। हमारे देश में किसी संपदा की कमी नहीं है। संपदा एवं बौद्धिक संपदा का हमारे हमारे पास अपार एवं अंकुर भंडार है। केवल आवश्यकता है हम हर हाथ को काम देने की। श्रम नीति में सुधार करने पर उद्योगों को बंद होने से बचाया जा सकता और नए उद्योगों की स्थापना संभव हो सकती है। जैसे जैसे हमारे उद्योग मजदूरों का रोज़गार मिलेगा, वैसे वैसे हमारी गरीबी मिटेगी एवं कानून व्यवस्था के में निश्चित रूप से सुधार आएगा। ध्यान रखिए, रोज़गार रहित आर्थिक विकास सुख रहित आर्थिक विकास का पर्याप्त होगा। गांधी जी ने भी गरीबी गरीबों की रोटी खिलाने के की जगह रोज़गार मुख बनाने की नीति का समर्थन किया। विज्ञान के तेज़ी से विकास के ने स्वचालित उपकरणों की संख्या में वृद्धि की, जिसके कारण बेरोजगारी बढ़ी। ऐसी बेरोजगारी को रोकने का एक एकमात्र छो मात्र उपाय छोटे बड़े उद्योगों का जाल बिछाना तथा उद्योगों को बीमार एवं बंद होने से बचाना। ध्यान रखिए, राष्ट्रहित में श्रम नीति में सुधार की कर कर भी दवा का सेवन किए बगैर भारतीय अर्थव्यवस्था की सेहत नहीं सुधरेगी। हमारे देश की राजनीतिक बिरादरी श्रम नीति में सुधार के सवाल पर सत्ता में रहने पर समर्थन एवं विपक्ष में रहने पर विरोध का खेल बंद करें। सुधारों के को अपनाने के लिए अब पार्टी हित में न सोचकर देश हित में सोचना पड़ेगा। उद्यमियों को एक पद की आवश्यकता के लिए कई बार कई बार विज्ञापन निकालना पड़ता है। आवेदन बहुत आते हैं, लेकिन योग्य व्यक्ति नहीं मिलते। पढ़े लिखे हैं, लेकिन।
योग्यता में कमी कारण उनका चयन नहीं हो पाता। हमें देखना होगा कि हमारी शिक्षा योग्य व्यक्ति क्यों नहीं बन पाती है। योग्य व्यक्ति बनाने के लिए शिक्षा में सुधार की आवश्यकता है। हम रोजगार नहीं दे सकेंगे तो गरीबी बढ़ेगी। अभाव में जीना आदमी का स्वभाव नहीं है, अतः वह गलत रास्ता चुन लेता है। राष्ट्रीय चरित्र में कमी के कारण हम राष्ट्रीय संपत्ति को नुकसान पहुँचाने पर गर्व का अनुभव करते हैं। हमारी यह प्रवृत्ति भी राष्ट्रीय विकास में बाधक है। देशवासियों में राष्ट्र प्रेम की भावना भरना आवश्यक है। देशवासियों को यह बोध कराना होगा कि राष्ट्र देवो भव की भावना सर्वोपरि है। राष्ट्र प्रेम की भावना जागृत होने पर स्वदेशी माल हित हितकर लगेगा, विदेशी माल की चाहत में कमी आएगी। सफल बिजनेसमैन बनने का अठारह सूत्र। दोस्तों ध्यान से सुने। हम रास्ता चलते ठोकर खाते हैं, कारण संभल कर नहीं चलते, किंतु कोई बिजनेस में व्यापार में असफल क्यों होता है? इसका कोई एक कारण नहीं होता। आपके बड़े नामी गिरामी लोगों की सफलता सूत्र पढ़े या सुने होंगे। आज मैं आपको एक ऐसे व्यक्ति की सफलता के सूत्रों को परिचित करवाऊंगा जो प्रसिद्ध न हो होते हुए भी अपने सफलता का अचूक मंत्र दे गए हैं। जिस व्यक्ति के सूत्रों का आपका परिचय करा रहा हूँ वे हैं श्री राम प्रसाद पोद्दार, अध्यक्ष सेंचुरी मिल बम्बई। पहला सूत्र, समय के अंदर अपना काम पूरा कराना। अपनी उनकी फैक्ट्री नौ बजे सात से पाँच बजे चलती थी। वे ठीक पाँच बजे ऑफिस की बत्ती बुझा देते हैं। वे यह भी कहते थे, जो समय सीमा का काम पूरा नहीं करता वह नालायक है। वे हर व्यक्ति से यह अपेक्षा करते हैं थे कि उनकी आ, अपने काम को नौ से पाँच बजे के अंदर पूरा करें। दूसरा सत्र सूत्र, वे नौ बजे से पाँच बजे बीच आधा घंटा का टिफिन समय देते थे। कैंटीन के में सभी के साथ स्वयं पोद्दार जी भी चाय नाश्ता करते थे। बीच में मेज पर चाय कॉफ़ी मंगाने की पूरी मनाही थी। उनका मानना था कि मेज पर चाय कॉफ़ी पीना समय की बर्बादी करना है, समय की बर्बादी होगी तो काम कम होगा। तीसरा सूत्र, ऑफिस का सम, का सभी स्टाफ चपरासी लेकर अध्यक्ष तक पूरी यूनिफॉर्म में, में काम पर आते थे। यूनिफॉर्म साफ सुथरी हो तथा कायदे से पहनी हो, दाढ़ी बाल भी ठीक हो, प्रत्येक कर्मचारी हमेशा चुस्त दुरुस्त लगे, यह आवश्यक था। चौथा सूत्र, घर में व्यापार की कोई बात नहीं करते थे। उनका मानना था कि व्यापार की बात व्यापार के क्षेत्र में व्यापार के समय ही करें। इससे कर्मचारी में कार्य क्षमता तथा कार्यदक्षता बढ़ती है। पांचवा सूत्र, उत्पादन का कार्यक्रम एवं लक्ष्य दो माह से पहले निर्धारित कर देते थे ताकि लक्ष्य प्राप्ति संदिग्ध न हो। छठा सूत्र, उत्पादन माल की अग्रिम बिक्री करते देख करके देख रखते थे ताकि उत्पादित माल हाथ का हाथ खरीदार को भेजा जा सके और स्टॉक में न रहे। ऐसा करने पर लागत कम आती थी और उत्पादन व रख रखाव के खर्च में बचत होती थी। सातवां सूत्र, उत्पादन माल की क्वालिटी में किसी प्रकार के का समझौता बर्दाश्त नहीं था। उत्पादन माल की क्वालिटी बनी रहे, इससे उसके लिए कच्चे माल की क्वालिटी भी खरीदते समय पूरी सावधानी से देखी जाती है। अगर उत्पादित माल को की क्वालिटी में किसी पर कारण से कमी आ गई तो उसे द्वितीय श्रेणी का बताकर अलग से रिबेट देकर बेच दिया जाता था। आठवां सूत्र, अपने सभी कर्मचारी को संतुष्ट रखने का के साथ ही काम में पूरी कठोरता बरतना। वे सभी कर्मचारी को के सुख दुख के साथी थे। यही कारण था कि सभी कर्मचारी अपनी क्षमता एवं दक्षता से कार्य करते थे। नौवां सूत्र, अपने उत्पादित माल के विक्रय हेतु उन्होंने सारे देश में एजेंट नियुक्त कर दिए थे, रखे थे। फैक्ट्री में कोई समस्या आने पर यदि उनको माल की सप्लाई नहीं कर पाते थे तो एजेंट के ऑफिस का खर्चा क्षतिपूर्ति के रूप में फैक्ट्री स्वयं बर्दाश्त करती थी। फैक्ट्री द्वारा एजेंट का इतना ध्यान रख रखना देखने में कम लगता था, मिलता था। दसवां सूत्र, इसकी इनकी फैक्ट्री में अनुशासन को देखकर सरकार ने इनको पहले कैप्टन की उपाधि प्रदान की, बाद में मेजर की, यानी उन्हें लोग मेजर राम प्रसाद पोद्दार कहते थे। ग्यारहवां सूत्र, श्री पोद्दार जी अपने सिद्धांत के इतने पक्के थे कि वे वे अपनी बात अपने मालिकों से भी मनवा देते लेते थे। इनके मालिक बिरला जी श्री पोद्दार का अत्यधिक सम्मान करते थे। इनकी बातें को बड़े ध्यान से सुनकर स्वीकार करते। बारहवां सूत्र, कार्य साख निर्माण कर का था। पोद्दार जी पोद्दार जी अपनी मिल का कपड़ा यूरोप से में निर्यात करते थे। रूस की खरीद आती थी आती तो ऑर्डर लिखा होता, रूस की सेंचुरी का मिल का ही कपड़ा चाहिए। इनकी सेंचुरी मिल के कपड़े को इतनी साख थी कि देश में ही नहीं विदेशों में भी मांग रहती थी। तेरहवीं सूत्र, वस्त्र निर्माण में देश कंटेंट की कमी को देखते हुए सरकार ने कपड़े में पंद्रह प्रतिशत स्टीफन धागा मिलाने की अनिवार्यता कर दी थी तथा कपड़े का शत प्रतिशत सूती धागे से निर्मित लिखने की सुविधा दे रखी थी। जो मिल पंद्रह प्रतिशत स्टेपुल धागा नहीं मिलाती उसे जुर्माना देना पड़ता। श्री पोद्दार अपने सिद्धांत को पक्के थे। वे उन्होंने पंद्रह प्रतिशत स्टेपुल धागा सौ प्रतिशत सूती धागे से निर्मित लिखने से इनकार कर दिया। सरकार को जुर्माना भरते रहे। पंद्रह साल तक लगातार जुर्माना भरा। जब सरकार द्वारा यह अनिवार्यता समाप्त कर दी गई तब सरकार ने इन्हें पुरस्कार देकर सम्मानित किया। ईमानदारी के साथ समझौता करना इन्हें इन्हें स्वीकार नहीं था, भले ही जुर्माना भरना पड़े पड़े। यह था श्री पोद्दार जी का साफ सुथरा अनुकरण नीय चरित्र। चौदहवां सूत्र, वाराणसी में पोद्दार श्री दीनदयाल जालान के साथ यहाँ सेंचुरी मिल कपड़ा आता था। आप श्री पोद्दार जी वाराणसी आए और और श्री जलान से मिले। श्री जलान जी ने कपड़े पर छपाई में अंतर बताया और कहा कि कि एक ही कपड़ा अलग अलग स्थानों पर मिल का मार्का बदल दिया जाता है तथा मूल्य में भी विभिन्नता भी रहती है। ऐसा क्यों? वही कपड़ा जब किसी को कम रेट में आप बेचे बेचेंगे तो हमसे ऊंचे रेट में कौन खरीदेगा? पोद्दार जी ने सारी समस्या सुनी और समझी। अपनी मिल की इस समस्या को सर्वथा अनभिज्ञ थे। उन्होंने जालान जी से आधा मीटर कपड़ा छपाई हिस्सा काटकर ले गया लिया तथा अपनी मिल में जाकर जाकर जांच कराई। जिस उच्च अधिकारी ने ऐसा काम किया था उसे तत्काल सेवा मुक्त कर दिया। पंद्रहवा सूत्र, पोद्दार जी की मिल में उत्पादित कपड़े की क्वालिटी की साख श्रेष्ठतम थी। उसी प्रकार का कपड़ा बिरला जी की अन्य मिलों में भी बनता था, लेकिन कीमत दस से प्रतिशत तक कम बिकता था। अतः अन्य मिलों की उत्पादित कपड़ों की कीमत कम होने पर भी बेचने में दिक्कत होती थी, जबकि पोद्दार जी की मिल का कपड़ा बनने से पहले ही बिक जाता था। सोलहवां सूत्र, पोद्दार जी का का अपने अधीनस्थ कर्मचारी का पूरा आत्मीयता प्रभाव था। प्रत्येक कर्मचारी उन्हें अपना समझता था, था। एक बार मिल की एक मशीन में टूट फूट हो हो गई तथा उत्पादन बाधित हुआ। पोद्दार जी ने को कर्मचारी ने बताया कि मशीन की खराबी ठीक होने में चार दिन लगेंगे। पोद्दार जी प्लांट में गए, प्रभावित मशीन का जायजा लिया और आदेश दिया चार घंटे में मशीन ठीक करने के रिपोर्ट करें।
उन्हीं कर्मचारी ने चार दिन के कार्य को चार घंटे में कर दिखाया और गर्व से पोद्दार जी को रिपोर्ट दी। यह है पोद्दार जी का अपने कर्मचारी का आत्मीयता प्रभाव पर का फल। सत्रहवां सूत्र, पोद्दार जी अपने कार्यकाल में अधिकारियों के साथ मीटिंग कर रहे थे। बिरला जी का फोन आया, वे पोद्दार वे पोद्दार जी से बात करना चाहते थे। पोद्दार जी ने कहलवा दिया कि वे अभी मीटिंग में हैं। पुनः फोन आया आया फिर भी मीटिंग छोड़कर बात नहीं की। मीटिंग की समाप्ति पर गए और बिरला जी से बात करने की सारी स्थिति स्पष्ट कर दी। श्री बिरला जी ने पोद्दार के कर्तव्य निष्ठा को प्रशंसा की। अठारहवां लास्ट सूत्र, पोद्दार जी इस आ, का ड्राइवर उनके फैक्ट्री जाने के समय उनकी कार से उन उनकी पत्नी लेकर बाजार चला गया। पोद्दार जी ने तत्काल उसे सेवा मुक्त कर दिया। ड्राइवर ने बताया कि वह माता जी के सेवा में था। पोद्दार जी ने उससे पूछा कि तुम माता जी के ड्राइवर हो या मेरे? माता जी ने ड्राइवर को रखने का आग्रह किया तो पोद्दार जी नहीं माने। नतीजा हुआ कि माता जी ने अनशन पर कर दिया। माता जी को दो दिन तक अनशन पर रही। माता जी ने अनशन पर द्रवित होकर उन्होंने इतना ही कहा कहा कि इसे रख लेता हूँ, लेकिन अब यह मेरी ड्यूटी में नहीं रहेगी रहेगा। इसे कहते हैं अनुशासन और उसका कठोरता से पालन। श्री पोद्दार जी के सारे सूत्र अंततः ही व्यवहारिक एवं अनुकरणीय हैं। मैं भी इन सूत्रों के महत्व को पूर्णतः स्वीकार करता हूँ। मेरा पूर्ण विश्वास है कि इन सूत्रों को अपनाकर कोई भी बिजनेसमैन सफल हो सकता है। इन सारे सूत्रों के सूत्र मूल में उनकी ईमानदारी, अपने कर्मचारी के प्रति आत्मीयता, व्यवहार, समय की पाबंदी, क्वालिटी में के साथ समझौता न करना, शिकायत मिलने पर तत्काल कार्रवाई कर, करना, कार्य समय के अंदर कार्य संपादित करने की क्षमता एवं दक्षता का विकास और अनुशासन में किसी प्रकार की ढील न देना, इन सूत्रों को जो अपना लेगा उसकी सफलता सफल बिजनेसमैन बनने के लिए हंसे और स्वस्थ रहे। जीव जगत में हंसने एवं बोलने का अधिकार केवल मनुष्य को मिलता है। अगर हम नहीं हँसते तो मनुष्य ही नहीं है। मानव बिना हँसी एवं विनोद के रह ही नहीं सकता। महात्मा गांधी जी तनाव के क्षणों में भी मज़ाक कर, करने से नहीं चूकते। उन, उनका कहना था कि अगर मैं हंसना नहीं जानता तो कब का पागल हो जाता। हंसने के लिए मस्ती आवश्यक है। विनोद जीव सदैव मस्त रहना रहना रहता, साथ ही वह दूसरों को भी हंसाता। सदैव हंसमुख रहे, चाहे दुख हो या सुख, मात्र मुस्काने से काम नहीं चलेगा। खूब जोरों से हंसे, ठहाके पर ठहाके लगाए, स्वयं हंसे और दूसरों को हंसाए। हँसी मुफ़्त की दवा है। डॉक्टर रेमंड मूडी का कथन सार्थक था है कि हँसी हंसने से सेहत अच्छी रहती है। America American doctor William Cry का कहना है कि ठहाके लगाने से दर्द, विशेष रूप से सिर दर्द के आ, में कमी आती है। पाचन संस्थान एवं फेफड़ों की कसरत हो जाती है और अंग स्वस्थ बने रहते हैं। मनोरोगों के लिए ठहाके रामबाण है। इस मशीनी ज़िंदगी में तथा विज्ञान नित नई उपलब्धियाँ ने दो पीढ़ियों मानसिक धरातल को इतना प्रभावित किया कि दो पीढ़ियों साथ रहने के में तनावग्रस्त हो जाती। मैंने गरीब से गरीब घराने से ले लेकर अमीर से अमीर घराने को निकट से देखा है। सभी जगह एक ही समस्या कि पिता की निगाह में पुत्र नालायक और पुत्र की निगाह में पिता बेकार। ठीक इसी प्रकार सास की निगाह में बहू नालायक, बहू के निगाह में सास बेकार। परिणाम स्वरूप परिवार में तनाव, हताश, निराशा और चिंता व्याप्त हो जाती है। दोनों पीढ़ियों को सम, समझ में नहीं आता कि क्या करूँ। यह तनाव और चिंता परिवार के अशांति और बीमारी का कारण बनती है। यही वे जीव यही वे जीवन जीने का आनंद खो देते हैं। इस प्रकार चिंताओं से मुक्त होने का उपाय क्या है? जो होता है उसे होने दीजिए। तनाव, चिंता एवं अशांति से समस्या सुलझाने नहीं है। अपनी मस्ती और प्रसन्नता को क्यों कम नहीं होने देते? हंसने रहना हँसते रहना और मस्त रहना चिंता मुक्त होने का एकमात्र उपाय है। कभी कभी पारिवारिक समस्या समय पाकर अपने आप दूर हो जाती है। अगर चिंता में ने बीमार बना दिया तो पुनः मस्ती और प्रसन्नता भी उतना स्वस्थ नहीं दे सकती जितना बिना बीमारी के मिलता था। अतः किसी भी परिस्थिति में रहे, अपनी मस्ती एवं प्रसन्नता में कमी न आने दे। यह मानकर चले कि दूसरे का पक्ष को हमसे शिकायत है तो अवश्य हमें कमी होगी। प्रत्येक व्यक्ति जब इस प्रकार सोच आ, सोचने लगेगा तो तनाव और चिंता में कमी आएगी। जब तक हम दूसरे के गलत और अपने को नसीहा न सही मानते रहेंगे, समस्या का निदान नहीं निकलेगा। हंसने के समय यह प्रा, प्राण का संगीत है। समय दे सोचने की की यह शक्ति का स्रोत है। खेल के लिए समय दे, यह यौवन का रहस्य है। पढ़ने के लिए समय दे, यह ज्ञान का फव्वारा है। समय के के।
दे काम में, क्योंकि काम सफलता की कुंजी है। समय दे मित्रता में, यह आनंद की राह है। स्वयं दे, स्वयं को व्यस्त रखे तो मस्ती मिलेगी। हँसी के अवसर न से न चूके, जोरदार ठहाके लगा फिर देखे कोलेस्ट्रॉल में कितनी कमी आती है, रोग प्रतिरोधक शक्ति कितनी बढ़ जाती है। इससे हृदय रोगों को से निजात मिलती है। इंसुलिन का स्राव उचित मात्रा में होने से मधुमेह में कमी आती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये हमारे ठहाके हमें चिंता, तनाव और अशांति से मुक्त करते हैं। काका हाथरसी विश्व के प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने अपनी वसीयत में लिखा, मेरे मरने के बाद रोएगा नहीं। लोग सब यात्रा में ठहाके लगाते जाएँगे, दाह संस्कार में हास्य एवं श्लोक पढ़े जाएँगे और हास्य कवि सम्मेलन का आयोजन शमशान घाट पर ही होगा। ऐसा हुआ ही हुआ। देश के प्रसिद्ध व्यंग्यकार अशोक चक्रधर के संचालन में शमशान घाट पर हास्य कवि सम्मेलन हुआ। लोगों ने ठहाके लगाकर काका को अंतिम विदाई दी। हास्य कवि ने मौत में हंसकर पाई, यम यमदूत रोते हुए रह गए। ए काका की मान्यता थी कि जिस व्यक्ति ने जीवन भर सबको हंसाया वह वह क्या अंतिम समय में सबको रुला जाएगा। या अंतिम यात्रा तक भी खूब जमकर हंसो। एक बार काका बनारस आए तो तो आ, मेरे घर पर ठहाके ठहरे। मैंने काका से कहा कि आपको अभी तक पद्मश्री का खिताब नहीं मिला जो, तो उन्होंने कहा झुनझुनी वाला जी भारत सरकार के लोग आए थे कि सरकार आपको पद्म भूषण देना चाहती है। मैंने कहा कि नहीं चाहिए, भारत सरकार अगर देना चा, ही चाहती है तो मुझे जय श्री टी दे। हम लोगों हँसते हँसते लोटपोट हो गए। शेक्सपियर भी कहा करता आ, कहा प्रसन्नचित्त आदमी अधिक जीता है, दुखी, चिंताग्रस्त और उदास चेहरा कब सभी को ऐसा मायूस करता है जैसे कोई मौत की खबर लेकर आया हो। इसी प्रकार श्रेष्ठ मॉर्टेन के अनुसार हँसी जीवन का शुभ प्रभात है। यह शीतकाल के की धूप है तो गर्मी की तपती ही दोपहर की सघन छाया। इससे आत्मा खिल उठती है। इससे आपको आनंद तो मिलता है, दूसरों में भी आनंद प्रवाहित होता है। हास परिहास पीड़ा एवं निराशा का दुश्मन है। यह दुखों के लिए रामबाण है। यदि मनुष्य हंसने की का प्राकृतिक रहस्य समझ ले ले तो कभी डॉक्टर, चिकित्सा या वैद्य के पास जाने की आवश्यकता नहीं पड़े। प्रसन्नता पाने वाला आ, माल माल हो जाता है और देने वाला कभी गरीब नहीं होता। हंसने से जीवन की नीरसता, एकाकीपन, दूषित भावना, थकावट, मानसिक तनाव और शारीरिक दर्द में राहत मिलता मिलती है। पश्चिमी पश्चिम के भी विकसित राष्ट्रों में को कई चिकित्सा ने लाफिंग थेरेपी के द्वारा उपचार करना शुरू कर दिया। इस समय हमारे देश में भी हजारों लाफिंग क्लब चल रहे हैं। लाफिंग क्लबों की शुरुआत मुंबई से हुई। उनकी ख्याति अब देश विदेशों तक पहुँच गई। शायद यही कारण है कि अकबर द ग्रेट ने बीरबल अपना को अपना दरबारी नहीं नहीं अपना मित्र बनाया। अकबर की सफलता के पीछे उसका हास्य प्रेम भी रहा होगा। बिरला परिवार में भी दोपहर का भोजन सब लोग साथ करते थे। उनके साथ में बीरबल सरीखा व्यक्ति जरूर बैठता, जो भी जो सभी को हंसाता एवं प्रसन्नचित्त रखता।